नमस्ते बच्चों, गुड मॉर्निंग, जय CLC, जय श्री कृष्ण। जैसा कि बच्चों 14 फरवरी जो बसंत पंचमी है इस वर्ष 2024 को, उस दिन से CLC की बायोकेम डीटीएस जो है वो प्रारंभ हो रही है और आज 15 फरवरी को ये बायोकेम डीटीएस का सेकंड पेपर है। तो मैं डॉक्टर आर ए बंदीवाल आज आपके सामने जो अपना सेकंड बायोकेम डीटीएस है, जूलॉजी का जो पोर्शन है, उसका पेपर मैं आज आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक है, सो सबसे पहले आप सबको NEET 2024 उसके एग्ज़ाम की शुभकामना, ऑल द Best. और जैसा कि इसकी इन्फॉर्मेशन अभी आई है कि 9 फरवरी से आप सबके NEET के फॉर्म्स की जो वेबसाइट है वो ऑन कर दी गई है और उसके रजिस्ट्रेशन चालू हो गए हैं। तो एक संदेश तो सबसे पहले बच्चों, आप सब बच्चों को, आप अपने NEET के फॉर्म्स को बहुत केयरफुली आपको फिलअप करना है। एक ऐसे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है, जहाँ ई मित्र हो या कोई बहुत सारे साइबर ऐसे प्लेसेस होते हैं जिनको कम से कम 7 या 8 साल इन फॉर्म्स को भराने का, NEET का, JEE का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होता है। तो आप पर्टिकुलर ऐसे पॉइंट को सेलेक्ट करें जहां हमारी थोड़ी सी मिस्टेक नहीं हो। दूसरा इंस्ट्रक्शंस मैं बच्चों आपको सबसे पहले ये दूंगा इसके अंदर, क्योंकि NEET का पेपर तो डिस्कस करना है, कि आप जब रजिस्ट्रेशन का जो फॉर्म फिलअप करें तो सबसे पहले उसकी एक जीरोक्स कॉपी आप करा लें। और जीरोक्स कॉपी कराने के बाद जो पेंसिल होती है जिसको रबड़ से अपन मिटा सकते हैं, तो सबसे पहले आप उस जीरोक्स कॉपी के अंदर आप अपनी पूरी टोटल इन्फॉर्मेशन पेंसिल के द्वारा आप उसको भरें। आपका नाम, नाम की spelling, mother's name, father's name, आपकी डेट ऑफ बर्थ, ये चीज़ बहुत कंपलसरी है। क्योंकि जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है ना तो उस टाइम पर ये होता है कि आपकी टेंथ की अंदर आपका नाम क्या था और आपकी मदर्स का नेम क्या है और आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो जैसे आप उसके अंदर फिल करते हैं तो वो आपका रिजल्ट शो कर देता है। तो जो प्राइमरी इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशंस के लिए बिल्कुल केयरफुली अपने को रहना। यदि आपकी मदर का नाम के आगे एसएमटी श्रीमती लगा हुआ है तो आप बिल्कुल केयरफुली देखिएगा, टेंथ की मार्कशीट में यदि वो लगा हुआ है तो आप वो भरिए। कई बार बच्चों से क्या होता है कि मदर का नाम लिख दिया, टेंथ की मार्कशीट के अंदर एसएमटी या श्रीमती ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं था, मिसेज लिखा हुआ था या नहीं था। तो ये एक छोटी छोटी मिस्टेक्स जो होती है ना, उसकी वजह से बच्चा बाद में काफ़ी टेंशन में रहता है। हालांकि NDA जो है वो आपको पेपर को करेक्ट करने के लिए एक बार वेबसाइट को वापस ऑन भी करता है कि बच्चा कोई करेक्शन के अंदर अपना करना चाहे, कोई मिस्टेक हो गई हो, तो वो वेबसाइट 24 घंटे के लिए खोली जाती है। लेकिन अपन गलती क्यों करें, विशेष तौर से date of birth, father's name, mother's name और आपकी स्कूलिंग और आपके मार्क्स, ये चीज़ जो है ना बिल्कुल। और जब आप उसको पूरा पेंसिल से भर लें तो एक बार आप उसको अच्छी तरह से चेक कराएं और जब आप उसको फाइनल सबमिट करें, सबमिट करते टाइम पर उसका डीडी का फॉर्म वगैरह, उसकी जेरोक्स कॉपी वो आप अपने साथ में रखें। सो इतनी सी इन्फॉर्मेशन। आइए अब बायोकेम डीटीएस का जो आज 15 तारीख को होने वाला पेपर है उसका आज अपन जूलॉजी वाले पोर्शन का डिस्कस करने चलते हैं। So let's start the biochem DTS. Question number first. जैसा कि बच्चों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो है इसमें ये टोटल पेपर जो है ना बच्चों अपना NCERT बेस्ड पे, बेस्ड पेपर है। NCERT को पूरा कवर करते हुए अपन ने पेपर को मेकअप किया है, बनाया है और इसके अंदर हमने पूरा प्रयास ये किया है कि NCERT की हर एक इन्फॉर्मेशंस आप तक पहुँचे और उसका बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो और आप अपना सिलेक्शन की बात तो छोड़िए बच्चों, बायोकेम आप करते हैं तो आप सिलेक्शन से बिल्कुल सेफ जोन में आ जाते हैं, लेकिन इससे बायोकेम को ज्वाइन करने से और बायोकेम को बहुत अच्छी तरह से करने से आप एक rank को डिसाइड भी कर सकते हैं। तो यानी कि rank डिसाइड के बेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये अपन ने पूरा NCERT बेस्ड पेपर को बनाया है और उसकी फ्रेमिंग की है। So let's start the first question. Cellular level of organisation is found in. Question में पूछा गया है कि बच्चों कि जो चार ऑप्शंस के अंदर अपन ने जो एनिमल्स के नाम पूछे हैं, इन एनिमल्स में से कौन सा एनिमल है जिसका बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन सेल लेवल पर है, कोशिका स्तर पर है। हुकवॉर्म, एंटीडॉन, एडवेंशिया, यूस्पंजिया। और हम एनिमल किंगडम स्टार्ट करते हैं तो बच्चों पहला फाइलम जो पढ़ते हैं वो पहला फाइलम पोरीफेरा पढ़ते हैं और पोरीफेरा के अंदर सेल लेवल पर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है और इसके अंदर जो ऑप्शन आता है यू स्पंजिया पोरीफेरा का मेंबर है। सो इसका करेक्ट आंसर जो है वो कौन सा है, यूस्पंजिया। ओके क्लियर। चलिए जी next question, question number two. In which of the following larva shows bilateral symmetry but adult has radial symmetry? देखिए बच्चों बाइलेटरल सिमेट्रीज आपको कई जगह पर मिलेगी, लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर NCERT से बिल्कुल जो NCERT ने भी क्लियर लिखा है और बिल्कुल ये लिखा है लार्वा स्टेज के अंदर बाइलेटरल सिमेट्री है बट उनके जो एडल्ट आ जाता है उस एडल्ट के अंदर रेडियल सिमेट्री है। ऐसा फाइलम यदि आपने पढ़ा तो केवल एक ही फाइलम आता है, वो कौन सा आता है, इकाइनोडर्मेट। और ये इकाइनोडर्मेट का बहुत करेक्टरिस्टिक फीचर्स भी कंसीडर किया जाता है, यानी कि बहुत उसका अभिलाक्षणिक गुण भी इसके अंदर माना जाता है कि इनके लार्वास जो होते हैं उनमें नॉर्मली बाइलेटरल सिमेट्री होती है और जब ये एडल्ट एनिमल्स होते हैं इनकी बॉडी के अंदर रेडियल सिमेट्री कंसीडर की जाती है। ठीक है, ओके। तो प्लेनेरिया, ये भी नहीं है, टीनोफोरा सिलेंट्रोट्स को आता है। फ्रॉग इसके अंदर आता है एम्फीबियस का, इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा का स्पेसिफिक करेक्टर है। So correct answer is echinodermate. Clear? Yes. Now next question number three, question number three पर आते हैं बच्चों। Body is externally and internally divided in two segment with a serial repetition of at least some organs. This type of segmentation is called. Hindi में भी इसको बोल दूं कि बच्चों शारीरिक के शरीर जो है वो बाहर से और अंदर से दोनों रूप से छोटे-छोटे समान खंडों के अंदर विभेदित हो और उनमें कुछ अंगों की भी पुनरावृत्ति हो, यानी ऑर्गन्स की रिपीटेशन हो बॉडी सेगमेंट के अंदर, कि छठवें सेगमेंट के अंदर ये बॉडी ऑर्गन है तो सातवें सेगमेंट के अंदर भी वो बॉडी ऑर्गन का प्रेजेंटेशन है, यानी कि उसकी उपस्थिति है, तो बॉडी ऑर्गन का रिपीटेशन हो, लेकिन बॉडी का जो डिवीजन है और उसका डिफरेंशिएशन जो है वो सेम सेगमेंट में हो। एनालिड्स के अंदर अपन पढ़ते हैं, इनमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन के नाम से जाना जाता है। अर्थवॉर्म के अंदर आपने पढ़ा होगा, हालांकि करंट के अंदर अर्थवॉर्म को थोड़ा सा हिडन पार्ट पे रख दिया, कॉकरोच और फ्रॉग एनिमल मॉर्फोलॉजी के अंदर अपना कंसीडर किया गया, लेकिन फिर भी अपन जानते हैं बच्चों एनालिड्स की बॉडी जो है वो मेटामेरिक सेगमेंटेड के अंदर डिवाइडेड होती है, बाहर से और अंदर से, और बॉडी के कुछ ऑर्गन्स जो होते हैं वो सेगमेंट्स के अंदर रिपीट भी होते हैं, है ना। जैसा कि आपने देखा होगा कि उसके अंदर स्टोमक है, इसोफेगस है, एक ही सेगमेंट में नहीं होते, वो कुछ ऑर्गन्स तक रिपीट होते रहते हैं, कुछ ऑर्गन्स तक वो प्रेजेंट होते हैं। सो इसके अंदर मेटाजेनेसिस ऑप्शन नहीं है, मेटामॉर्फोसिस जो कायांतरण यानी कि लार्वा से एडल्ट का, और मेटास्टेसिस एंड ये पार्ट इसके अंदर नहीं है, बट इसके अंदर आता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। करेक्ट ऑप्शन जो उसमें जाता है वो कौन सा जाता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन। ठीक है बच्चों, okay. Now next question, question number fourth. Question number fourth के अंदर spongocoel is lined by Porifera है, तो पोरीफेरा की बॉडी के अंदर अपन पढ़ते हैं बच्चों की उनकी बॉडी की कैविटी जो होती है उस बॉडी कैविटी को लाइन करने वाली मेम्ब्रेन्स जो होती है वो कोइनोसाइट्स की होती है, स्पंजोसील्स जो होती है उनके अंदर वाटर सिस्टम पाया जाता है, वाटर फ्लो सिस्टम है ना। तो कॉलर जो उसका होता है, तो कॉलर वाला और बॉडी सील वाला, इस बॉडी जो कैविटी है उन दोनों को लाइन करने वाली सेल कोइनोसाइट सेल्स होती हैं। तो कोइनोसाइट सेल्स ये करेक्ट आंसर आता। पिनेकोसाइट, स्क्लेरोब्लास्ट ये बॉडी को सपोर्ट करने वाली इसके अंदर पाई जाने वाली अलग से सेल्स है। एम्ब्रियोब्लास्ट जो इस रिप्रोडक्शन से रिलेटेड सेल्स होती है, बट इसके अंदर बॉडी कैविटी को लाइन करने वाली सेल पूछी गई है। So correct answer is the choanocytes. Okay, चलिए question number now next fifth, पांचवें क्वेश्चन पर आते हैं।
Due to absence of which structure in members of class Chondrichthyes have to swim constantly to avoid sinking. वर्ग कॉन्ड्रिक्थिस के सदस्यों में कौन सी संरचना एब्सेंट होने के कारण वो डूबने से बचने के लिए लगातार तैरते रहते हैं? तो जैसा कि पीसीस के अंदर अपन पढ़ते हैं बच्चों, तो पीसीस को अपन ने दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट कर रखा है, कॉन्ड्रिक्थिस एंड ऑस्टिक्थिस। तो कॉन्ड्रिक्थिस जो होती है, इनके अंदर आने वाली जितने भी मेंबर्स हैं उनका बॉडी स्केलेटल कार्टिलेजिनस कंसीडर किया जाता है, और ऑस्टिक्थिस के अंदर आने वालों का एंडोस्केलेटल वो अपन बोनी स्ट्रक्चर कंसीडर करते हैं। और कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर ये कंटिन्यू इनके मेंबर्स जो होते हैं वो तैरते रहते हैं क्योंकि इनके अंदर एयर बैग्स या एयर ब्लैडर्स इनमें एब्सेंट होता है। क्लियर? तो इस फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन के अंदर प्लेकॉइड स्केल, टीनॉइड स्केल्स, तो ये तो बॉडी की कवरिंग्स है बच्चों, है ना, बॉडी को कवर करने वाली या उनकी जो लेयर होती है स्किन को कवर करने वाली लेयर्स हैं। ऑपरकुलम गिल स्लिट्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, एब्सेंट और प्रेजेंट। बट ये बोल रहा है कि किसकी एब्सेंस की वजह से कंटिन्यू, तो यदि इनमें एयर ब्लैडर प्रेजेंट होते तो शायद ये कंटिन्यू नहीं तैरते रहते, बट इनको कंटिन्यू क्यों तैरना पड़ता है? क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर एयर ब्लैडर एब्सेंट है। ओके, तो correct answer is the air bladder. आएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स पर अपन देखते हैं, characteristic features of Aves are the presence of, यानी कि इसमें यह पूछा गया बच्चों कि जो एवीज क्लास है उसका अभिलाक्षणिक गुण पूछा गया है, कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर। एक तो होते हैं कैरेक्टर्स जो हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, वो औरों के अंदर भी हो सकते हैं। कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर जो पर्टिकुलर इसी क्लास के सभी मेंबर्स के अंदर प्रेजेंट हो, है ना। जैसा कि homeothermous, it is the character, not characteristic character, क्योंकि मैमल्स जैसे अपन हैं, अपन भी होम्योथर्मल है, बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, तो कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर्स पूछा गया है। तो इसके अंदर अपन देखें होम्योथर्मस, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर नहीं है। विंग्स और अदर एनिमल्स के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं। न्यूमेटिक बोन्स, यस, एविस के अंदर बोन्स होती हैं और ये इनका फ्लाइट अडेप्टेशन है, उड़ने का अनुकूलन है कि शरीर को उड़ने के लिए हल्का होना चाहिए, तो बोन्स की वजह से बॉडी वेट जो होगा वो थोड़ा हैवी होगा, तो ऐसी कंडीशन में उनमें उड़ने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो एविस का कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर्स होता है कि इनकी बोन्स जो होती है वो न्यूमेटिक बोन्स होती हैं, इनमें एयर बैग्स या एयर कैविटीज प्रेजेंट होती है। एंड फोर चैम्बर हार्ट, तो फोर चैम्बर हार्ट तो मैमल्स के अंदर भी है, क्रोकोडाइल के अंदर भी है और एविस के अंदर भी है। So they are the character, but characteristic के पॉइंट ऑफ व्यू से correct answer is the pneumatic bone, वायवीय अस्थियां। Clear? Yes. Question number now next seven आइएगा।
Which of the following is not poisonous snake? हालांकि देखिएगा बच्चों, NCERT ने जो है रेप्टाइल्स के अंदर स्नैक्स को इतना एक्सप्लेन नहीं किया गया, लेकिन उसके साथ में स्नैक्स के एग्जाम्पल्स के साथ में सिर्फ ये लिख दिया कि पॉइजनस स्नैक्स। जबकि पॉइजनस स्नैक्स आने के बाद में फिर हमारे पास में एक थोड़ा सा चैलेंज आ जाता है, या आप यूँ समझिएगा कि हो सकता है कि NCERT ने अपनी कुछ इंफॉर्मेशंस हिडन कंडीशन में रखी हुई है। जब पॉइजनस स्नैक्स बोल दिया गया तो इसका मतलब कुछ स्नैक्स ऐसे भी होते होंगे जो नॉन पॉइजनस स्नैक्स होते हैं। तो हालांकि ठीक है, NCERT ने ये पूरा क्लासीफाई नहीं किया कि कितने स्नैक्स, स्नैक्स जो होते हैं वो पॉइजनस होते हैं और कौन-कौन से जो होते हैं नॉन पॉइजनस होते हैं। लेकिन जब भी हम NCERT पढ़ते हैं, जब पॉइजनस लिख दिया तो हमको कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे लेवल पर ये रीड करनी पड़ती है, लर्न करनी पड़ती है कि कुछ पार्ट हम ये भी जानें कि नॉन पॉइजनस पार्ट कौन सा होता है। तो जैसा कि इसमें पूछा गया ऑप्शंस है कोबरा, यस कोबरा जो है पॉइजनस है, काफ़ी जहरीला होता है, पॉइजनस है ना। Then wiper, Russell, krait, bungarus, ये सब पॉइजनस स्नैक्स होते हैं। लेकिन पाइथन जो इंडियन अजगर होता है, अजगर पॉइजनस नहीं है। देखते हैं ना अपन गली मोहल्ले के अंदर आते हैं, बहुत से लोग खेल दिखाने के लिए तो अपने झोले के अंदर अजगर को लेकर के आते हैं। तो अजगर को लेकर के आते हैं तो वो अजगर क्या होता है, वो पॉइजनस नहीं होता, नॉन पॉइजनस होता है। ठीक है, so according to this question correct answer is the python. Now next question, question number 8, which of the following is belong to phylum Annelida? Annelida को बिलोंग करने वाला कौन सा इसमें मेंबर है? Leech, mosquito, filarial worm, sea pen. तो अब जरा अपन देखें, इसमें सी पेन ये सिलेंट्रेट्स में आ गया और मॉस्किटो ऑर्थ्रोपोड्स में आ गया, फाइलेरिया एस्केलमिन्थिस में आ गया, लीच जिसे हिरुडिनेरिया कहते हैं यानी कि जोंक जिसे हिंदी में अपन बोलते हैं, ये एनेलिडा को बिलोंग करने वाला मेंबर है। So correct answer is the leech. चलिए जी, question number next ninth, in बेनालो, Balanoglossus the excretory organ is. Balanoglossus जो हेमिकॉर्डेटा का मेंबर है, इसके अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन कौन सा है? चलिए देखिए, मालपीगियन ट्यूब्यूल्स जैसे कि अपन जानते हैं आर्थ्रोपोड्स या कॉकरोच के अंदर है, ग्रीन ग्लैंड्स आर्थ्रोपोड्स में है, किडनी ये वर्टिब्रेट्स के अंदर होती है, एम्फीबियंस में भी है, रेप्टिल्स में भी, एवीज में भी, मैमल्स में भी। बट हेमिकॉर्डेटा जो बेलानोग्लोसस है इसके अंदर प्रोबोसिस ग्लैंड होती है जो उसके प्रोबोसिस पे पाई जाती है, एक्सक्रेशन का रोल प्ले करती है। So correct answer is the third. Now question number tenth, 10 पर आते हैं बच्चों।
Common character between birds and mammals is, यानी कि बच्चों बर्ड्स यानी एवीज और मैमल्स, स्तनधारी और पक्षियों के बीच में कौन से इसमें कॉमन करेक्टर है, वो ऑप्शन अपना इसमें करेक्ट होगा। ठीक है, डबल सर्कुलेशन, यस बच्चों, एवीज के अंदर और मैमल्स के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट है और जिनमें भी फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है उनमें डबल सर्कुलेशन पाया जाता है। एक सर्कुलेशन होता है इसके अंदर सिस्टमिक सर्कुलेशन, जो बॉडी का सर्कुलेशन होता है हार्ट एंड बॉडी के बीच में, और एक होता है पल्मोनरी सर्कुलेशन जो हार्ट और लंग्स के बीच में कंसीडर किया जाता है। तो फोर चैम्बर हार्ट के अंदर डबल सर्कुलेशन कंसीडर किया जाता है। सो एवीज के अंदर भी फोर चैम्बर हार्ट है, मैमल्स के अंदर भी फोर चैम्बर हार्ट है, सो डबल सर्कुलेशन दोनों के अंदर प्रेजेंट है। अब आप बाकी के ऑप्शंस को थोड़ा डिस्कस करें। प्रेजेंस ऑफ ईयर पिन्ना, तो presence of ear pinna only mammals के अंदर है, ओनली मैमल्स के अंदर। हालांकि मैमल्स के अंदर जो एक्वेटिक मैमल्स हैं उनके अंदर ईयर पिन्ना नहीं है, बट मोस्टली मैमल्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं। Crop and gizzard, so crop and gizzard alimentary canal के पार्ट है जो मैमल्स के अंदर नहीं है। एंड हेट्रोडोंट, तो डोंट जो टीथ है ये अपन मैमल्स में कंसीडर करते हैं, एवीज के अंदर कॉमन है नहीं है। तो करेक्ट आंसर जो इसमें जाता है बच्चों वो है first double circulation. So correct answer is the double circulation. Now question number eleventh आएगा। In the given figure are A and B are respectively, यानी कि डायग्राम जो अपने को दिया गया है बच्चों ए और बी रेस्पेक्टिव ऑर्डर्स के अंदर अपने का आंसर चूज करना है। ठीक है, जैसा कि NCERT से लिया गया डायग्राम है और हम जानते हैं कि ए वाला जो पार्ट है वो मेडुसा को बिलोंग करता है और बी वाला पार्ट पॉलिप को बिलोंग करता है। और सिलेंट्रेट के क्लासिफिकेशन में अपने पढ़ा है कि मेडुसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन साइकिल्स को रिप्रेजेंट करता है और पॉलिप एसेक्सुअल पार्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो सीधा इसमें आंसर आता है बच्चों अपना first answer sexually and asexually. Clear? चलिए जी, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। यस, थोड़ा बच्चों ये भी अपन देखें कि NEET के एग्जाम्स के अंदर पहले स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस एक या दो आते थे और 2003 का थोड़ा सा अपन देखें तो स्टेटमेंट बेस्ड जो क्वेश्चंस है उनके या एसर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस है उनका वेटेज या उनका कुछ रेशियो जो है थोड़ा सा बढ़ाया है। इतना ज़्यादा नहीं बढ़ाया क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो 50 है, ए सेक्शन और बी सेक्शन को लेकर के टोटल 45 क्वेश्चंस अपने को सॉल्व करने होते हैं।
बट पांच क्वेश्चन एक प्रकार से आपके चॉइस पर है और बी सेक्शन में आने के बाद में अपने को पांच क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं, बाकी दस क्वेश्चन तो बी सेक्शन में से भी अपने को करने पड़ते हैं। क्लियर? तो ऐसा नहीं है कि मतलब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे हैं। हाँ, पहले के कंपैरिजन में 2003 के अंदर 23 की बात करें तो थोड़ा सा स्टेटमेंट बेस्ड के क्वेश्चंस का रेशियो उन्होंने इंक्रीज किया है। शायद हो सकता है एम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने किया हो, क्योंकि एम्स भी NEET के अंदर इन्वॉल्व हो गया। तो क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। ए बोले तो एसर्शन पार्ट है, कोइनोसाइट्स और collar cells line the spongocoel and the canal in poriferans. जो पोरीफेरा के जो एनिमल्स हैं इनकी जो बॉडी कैविटी होती है जिसको अपन स्पंजोसील कहते हैं, और उस बॉडी कैविटी के ऊपर जहां से वाटर बाहर निकलता है वो कॉलर पार्ट कहलाता है। तो इनको लाइन करने वाली सेल्स कोइनोसाइट्स होती है। ये बिल्कुल सही है, एसर्शन बिल्कुल सही है। अब इसके अंदर रीजन जो अपन देखते हैं, रीजन क्या कहता है, poriferans possess spicules and spongin fibre. इस, ये रीजन भी इसके अंदर सही तो है कि पोरीफेरा के अंदर ये स्पाइक्यूल्स पाए जाते हैं जो स्पंजिन फाइबर्स के बने होते हैं, कुछ कैल्सीफेरस भी होते हैं बट स्पंजिन फाइबर प्रोटीन के बने होते हैं फाइबर्स। लेकिन ये बॉडी कैविटी को लाइन करने वाली या स्पंजोसील जो है उस स्पंजोसील्स को लाइन करने वाला रीजन को एक्सप्लेन नहीं करता, क्योंकि स्पंजोसिन फाइबर जो है ये बॉडी को सपोर्ट करने वाला है, जबकि एसर्शन किसके रेस्पेक्ट में पूछना चाहता है, वो पूछना चाहता है बॉडी कैविटी के। तो कोइनोसाइट्स के कुछ फीचर्स भी होते हैं डाइजेशन से रिलेटेड और रेस्पिरेशन से रिलेटेड, गैस एक्सचेंज से रिलेटेड। यदि रीजन में ये बातें होती तो शायद अपन उसको अपन करेक्ट एक्सप्लेनेशन में कंसीडर करते हैं, लेकिन स्पंजिन स्पॉन्जिन फाइबर जो है ये बॉडी को सपोर्ट करने के रेस्पेक्ट में है। सो रीजन गलत तो नहीं है, लेकिन ये एसर्शन को करेक्ट एक्सप्लेन नहीं कर पाता है। तो इसके अकॉर्डिंग अपन आंसर देखें। फर्स्ट कहता है both A R A and R are true and R is the correct explanation, तो ये ए फर्स्ट ऑप्शन तो नहीं हो सकता। Then second is the correct, both assertion reasons are true but R is the not correct explanation of assertion. Clear बच्चों? So second option is the correct answer. चलिए जी, now next question number thirteen, question number thirteen पर आते हैं, तेरह पर। In which animal the cells are arrange in two embryonic layers, यानी कि कौन सा एनिमल्स ऐसे हैं जिनकी बॉडी के अंदर दो जर्मिनल लेयर्स प्रेजेंट होती है या दो उनका बॉडी जो है दो जर्मिनल लेयर से डेवलप हुआ है। जैसा कि अपन जानते हैं बच्चों, एम्ब्रियोनिक पार्ट के अंदर थ्री जर्मिनल लेयर्स बनती है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड मीजोडर्म।
और उसके अकॉर्डिंग जो है बॉडी को कंसीडर भी किया गया, बॉडी जो है डिप्लोब्लास्टिक होती है या ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है। तो जिनके अंदर तीनों जर्मिनल लेयर्स प्रेजेंट होती हैं तो उनका बॉडी का डेवलपमेंट और उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो है अपन ट्रिप्लोब्लास्टिक लेवल पर कंसीडर करते हैं। बट कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी बॉडी के अंदर ectoderm and endoderm part present होता और बॉडी का डेवलपमेंट डिप्लोब्लास्टिक। तो पोरीफेरा के बाद में जैसा कि अपन सिलेंट्रेट पढ़ते हैं तो सिलेंट्रेट के अंदर अपन सीधा डिप्लोब्लास्टिक पर आते हैं इसमें, है ना। तो उनके अंदर एक्टोडर्म और एंडोडर्म दो लेयर होती है, मीजोडर्म उनमें नहीं होती। कुछ लोग थोड़ा सा बच्चा यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है कि सर वो एक्टोडर्मिस और मीजोडर्मिस के वो एंडोडर्मिस के बीच में मीजोग्लिया प्रेजेंट होती है जो मीजोडर्म, तो इनके अंदर जर्म लेयर मीजोडर्म नहीं है। तो डिप्लोब्लास्टिक जो है बच्चों सिलेंट्रोइड्स इसके अंदर कंसीडर किया जाता है। So correct answer is the first diploblastic के पॉइंट ऑफ व्यू से। So now next question, question number 14 आइएगा, क्वेश्चन नंबर 14 पर आते हैं। Choose the correct match. Correct match को चूज करना है बच्चों, जैसा कि है इसमें एप्टिनोडाइट्स पेंगुइन है, वल्चर, तो ये तो गलत है। नियोफ्रान गिद्ध होता है बट पीजन कोलंबा के लिए आता है, बट ये भी गलत है। एंड सिटिकुला ये पैरेट के लिए तोता, और पेंगुइन, तो ये एप्टिन ये वाला मैचिंग तो सही होता बट ये भी गलत है। और स्ट्रूथियो ऑस्ट्रिच ये करेक्ट जाता है। So fourth option is the correct. Matching करनी है इसके अंदर करेक्ट मैच है बच्चों सीधा, तो करेक्ट मैच जो है इसके अंदर fourth option is the correct. Now next question 1515, ये भी मैच द कॉलम है। तो पहले अपन देखते हैं कि match the columns first with column second and choose correct option, यानी अपने को दोनों को इसमें मैचिंग करनी है और जो करेक्ट ऑप्शंस हैं वो अपने को फाइंड आउट करना है। सो आइएगा इसके अंदर अपन देंगे साइक्लोस्टोमेट्स माउथ विदाउट जा, बिल्कुल जैसे बच्चों साइक्लोस्टोमेट्स को अपन फॉल्स फिश कंसीडर करते हैं, ये ट्रू फिशेस नहीं है, है ना, लेकिन इनके अंदर माउथ तो होता है लेकिन इनके अंदर जबड़े नहीं होते। सो एक ही मैचिंग तो करेक्ट है, फर्स्ट का ए। अब फर्स्ट का ए जरा अपन चार में देखें, अपने को कहाँ मिल रहा है, एक तो फर्स्ट में मिल रहा है और एक थर्ड में मिल रहा है। तो अपने को जो ब्रेन है सेकंड और फोर्थ के अंदर तो लगाना ही नहीं है, थोड़ा टाइम मैनेजमेंट भी करना होता है एग्जाम के अंदर, तो अननेसेसरी चारों ऑप्शन में क्यों जाएं, अपने को ब्रेन लगाना केवल दो के अंदर, फर्स्ट ए के अंदर आता है। अब जरा कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर आते हैं। कॉन्ड्रिक्थिस के अंदर अपन जानते हैं बच्चों ये gills without operculum, yes, second का सी, तो सेकंड का सी ये फर्स्ट एंड सेकंड दोनों में आ रहा है, क्लियर। एवीज में आते हैं और एवीज में exclusively oviparous, yes Aves exclusively oviparous होता है, थर्ड का बी। और बच्चों थर्ड का बी जरा अपन देखें तो थर्ड ऑप्शन ही इसके अंदर आ रहा है। फोर्थ के अंदर भी अपन टाइम को बचा ले, एक एक सेकंड का टाइम वैल्यू रखता है एग्जाम के अंदर। तो बच्चों अपन आगे यहीं पर ये गलत हो गया, दो में से अब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, यानी सेकंड और फर्स्ट में, सॉरी सेकंड और फोर्थ में आउटराइटली हमने इसको रिजेक्ट कर दिया। अब अपने पास में दो ही ऑप्शन में तो ब्रेन लगाना था, तो दो ऑप्शन के अंदर भी पूरा टाइम कंज्यूम क्यों करें, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, मैचिंग करते चलो, जहां पर एक पर आ जाए बस एक सेकंड भी बचता है तो बच्चों एक सेकंड अपने लिए फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए बिल्कुल काम में आता है। Clear? So third option is the correct. ये थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट करना पड़ता है, स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ती है पेपर सोल्व करने के लिए। क्लियर? ठीक है, आइएगा बच्चों question number now next sixteen, one six sixteen, yes, which of the following animals group is a parasitic flatworm? यानी कि इसके अंदर देखो पैरासाइटिक फ्लैटवॉर्म्स के बारे में पूछा गया है। प्लेटीहेलमिन्थिस ब्रैकेट में भी दिया हुआ है, उसके अंदर अपने को देखना है। वुचुरेरिया एंड सिस्टोसोमा, ये जो है प्लेटीहेलमिन्थिस को तो बिलोंग नहीं करते, पैरासाइटिक तो है बट प्लेटीहेलमिन्थिस को नहीं, एस्केलमिन्थिस में। Tapeworm and Fasciola, yes, tapeworm and Fasciola ये जो है प्लेटीहेलमिन्थिस और पैरासाइटिक नेचर में आता है, तो second option is the correct. Now next question number one seven seventeen, और वन सेवन सेवनटीन के अंदर पढ़ें, read the following statements and choose the correct answer from option given below. यानी कि बच्चों अपने को सारे स्टेटमेंट पढ़ने हैं और इसके अंदर जो करेक्ट है वो अपने को आंसर चूज करना, वही ऑप्शन अपना इसमें आंसर होगा। सो फर्स्ट स्टेटमेंट देखें, metagenesis is observe in all coelenterates, क्या ये करेक्ट है? सो मेटाजेनेसिस तो नहीं, मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता तो वो अपन इसके अंदर देखते हैं, इसलिए गलत हो गया। Echinoderms, echinoderms are exclusively marine and triploblastic and monoecious animal. Monoecious होकर के गलत हो गया बच्चों, यहाँ पे डायोसियस होता ना तो ये शायद अपना इसको भी करेक्ट कर लेते। And C option round worms और coelomate with complete digestive tract. अपन जानते हैं बच्चों राउंड वार्म्स जो है वो सिलोमेट नहीं है।
है ना, सिलोमेट होकर के गलत हो गया। अब बच गया बच्चों इसमें, तो जरा ऑप्शन में देखें तो वैसे भी अब तो इसमें एक ही ऑप्शन आता है, फोर्थ। जरा देख लेते हैं, comb plates present in Ctenophora which help in locomotion, बिल्कुल सिलेंट्रेट से ही बाद में एनिमल क्लासिफिकेशन के अंदर सिलेंट्रेट में से कुछ एनिमल्स को अलग करके टीनोफोरा एक छोटा फाइलम बनाया गया था और टीनोफोरा के अंदर कॉम्प्लेट्स प्रेजेंट है, तो डी करेक्ट हो गया। और डी के साथ बचा हुआ ई वाला, क्योंकि अब प्रोबेबिलिटी उसी की जा रही है, water canal system is the characteristic of sponges, बिल्कुल वाटर कैनाल सिस्टम जो है वो स्पंज में पोरीफेरा के अंदर प्रेजेंट है। वाटर वास्कुलर नहीं बच्चों, थोड़ा सा ध्यान रखना, वाटर कैनाल सिस्टम बोला गया है ना। यदि यहाँ पर वाटर वास्कुलर होता तो फिर ये रॉन्ग हो जाता, वाटर कैनाल सिस्टम है। ओके, तो fourth option D and E are correct. Question number 18 आएगा। क्वेश्चन नंबर 18 में in Cucumaria and Ophiura the capturing and transport of food occurs by the help of, आ गया ना बच्चों यहाँ पर, जस्ट इससे पहले वाले में water canal and water vascular, water vascular echinodermates है ना, रेडुला स्टेटोसिस्ट, रेडुला हालांकि फूड के लिए बट ये मोलस्का के अंदर है, है ना। स्टेटोसिस्ट बॉडी बैलेंस के लिए है, विसरल हम्प भी मोलस्कन्स के अंदर आता है, बट वाटर वास्कुलर सिस्टम ये इकाइनोडर्मेट्स के अंदर है। So clear, correct answer is third. Now question number 19, 1919, which of the following group of mammals that live wholly in aquatic habitat? अपने को इन ऑप्शंस के अंदर हर एक ऑप्शंस में कुछ एनिमल्स के ग्रुप या उनका सेट बना करके दिया हुआ है। अपने को उस सेट को फाइंड आउट करना है जो कंप्लीटली एक्वेटिक नेचर के अंदर है, है ना, कंप्लीटली एक्वेटिक है। बेलेनोप्टेरा जो कि इसके अंदर आता है, whale, Delphinus, dolphin, seal and Aptenodytes penguin. तो बच्चों ये ऑप्शन तो कंप्लीटली एक्वेटिक हैबिटेट का नहीं हुआ, है ना, पेंगुइन्स आकर के ये हो गया। Sea cow, seal, dolphin, Aptenodytes आकर के फिर गलत हो गया।
वेल है, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल जो है कंप्लीटली नहीं है, उसके अंदर दोनों नेचर है बच्चों। ये कुछ टाइम वाटर के अंदर रहता है बट ये कुछ टाइम टेरेस्ट्रियल में भी है। होल टाइम पीरियड उसका किस में होना चाहिए, होल टाइम वो इसमें होना चाहिए एक्वेटिक मीडियम के अंदर। चिलोन भी नहीं है, स्कोलोडियन है। डेल्फिनस डॉल्फिन है, सी काउ है, यस, एंड बेलेनोप्टेरा जो ब्लू वेल्स है, वेल्स आती हैं वो भी है, और सील फोका, यस। सो बच्चों होल यानी कंप्लीटली उनकी लाइफ एक्वेटिक मीडियम के अंदर है, तो वो एनिमल का सेट इसमें फोर्थ ऑप्शन ही करेक्ट है। So fourth option is the correct answer. Clear? चलिए जी, नाउ क्वेश्चन नंबर 20 आएगा। The direction of flow of water in water transport system, यानी जल परिवहन क्षेत्र में जल प्रवाह की दिशा, ठीक है, इसके अंदर जो भी डायरेक्शन दिया गया है तो ठीक उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो ऑप्शंस दिए हुए हैं, ऑप्शंस में चारों ऑप्शंस पोरीफेरा से रिलेटेड है, यानी ये पोरीफेरेंस के अंदर वाटर का जो फ्लो का जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन पूछना चाहता है, वो सीधा अपने को देखना है। तो हम जानते हैं पोरीफेरेंस के अंदर वाटर एंटर किससे होता है, ऑस्टिया से। किसमें आता है, स्पंजोसील, जो ऑस्कुलम उसका कॉलर वाला पार्ट है वहां, और वहां से बाहर निकलता है। सो ऑस्टिया, स्पंजोसील, ऑस्कुलम, आउटसाइड, ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। क्लियर? चलिए जी बच्चों, नाउ क्वेश्चन नंबर 21 पर आते हैं। एसर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन है। Teeth of mammals are heterodont, है ना, स्तनधारियों के दांत विषमदंती हिट्रोडोंट होते हैं। Yes, incisor, canines, premolar and molar. Heterodont क्योंकि इनका स्ट्रक्चर भी डिफरेंट है, इनके फंक्शन भी डिफरेंट होते हैं। जैसे आगे वाले दांत गिनविंग कुतरने के लिए होते हैं, and canine tearing and piercing चीरने फाड़ने के लिए होते हैं, premolar and molar biting and chewing काटने के लिए या चबाने के लिए होते हैं, है ना, च्यूइंग फूड मैस्टिकेशन चबाने के लिए। Mammal possess different type of teeth in our jaw, बिल्कुल हमारे जबड़े के अंदर, स्तनधारियों के अंदर, क्योंकि स्तनधारी ऐसा है चाहे वो कार्निवोरस हो या वो चाहे हर्बीवोरस हो, इनके अंदर जो जबड़े होते हैं, जबड़ों में अलग अलग प्रकार के दांत इसलिए कि जैसे कार्निवोरस है, शिकार करना है तो शिकार करने के लिए चीड़ा फाड़ी के लिए उनके कैनाइन टीथ होते हैं, उनके कैनाइन टीथ ज़्यादा डेवलप होते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कैट है, लॉयन है, टाइगर है, इनके सब के अंदर कैनाइन टीथ। तो इसका फंक्शन क्या है, अपने शिकार को चीरा फाड़ी करने का।
Then premolar and molar mastication चबाने का। ऐसे आपने देखो रैबिट मैमल्स है, तो रैबिट के अंदर कैनाइन टीथ तो होते ही नहीं है, लेकिन उनके अंदर इंसीजर टीथ वेल डेवलप है। तो इंसीजर टीथ से क्या करता है, ग्रैमिंग पार्ट, यानी कि भोजन को कुतर कुतर के खाता है। तो जबड़े हैं तो उसके अंदर कुतरने के लिए दांत है, बाकी उसके अंदर प्रीमोलर और मोलर भी दांत दिए हुए हैं। तो प्रीमोलर मोलर किस लिए, चबाने के लिए। तो जबड़ों के अंदर जो अलग अलग प्रकार के दांत दिए हैं उनके कार्य के आधार पर उनका काम भी अलग है। स्तनधारियों के अंदर सभी प्रकार के नेचर प्रेजेंट है, कार्निवोरस, हर्बीवोरस। ह्यूमन को ऑमनीवोरस के अंदर कंसीडर किया जाता है, कार्निवोरस हर्बीवोरस दोनों होता है। तो हिट्रोडोंट है, जबड़े पर हिट्रोडोंट पाए जाते हैं। तो ये मेरा कहने का मतलब यह है कि बच्चों इतना डिस्कस करने के बाद क्लियर होता है कि जो एसर्शन दिया गया उसका रीजन भी उसको करेक्ट एक्सप्लेन करता है। तो इसका करेक्ट आंसर जो जाता है वो फर्स्ट आंसर ही जाता है। Assertion and reason both are correct and reason correct explain the assertion. Clear जी? चलिए जी आइएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर 22। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 22 में है the group of animal which are vector of human disease includes. यानी कि बच्चों फिर वापस ऐसा है कि क्वेश्चंस के अंदर एनिमल्स के ग्रुप या सेट बनाकर गिर दिया गया, लेकिन क्वेश्चन में आप पहचानो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। क्वेश्चन में अपने को ये फाइंड आउट करना है कि उस सेट में या उस ग्रुप के अंदर केवल अपने को वेक्टर का रोल प्ले करने वाला, डिजीज की वाहक का रोल, रोग का वाहक का, का रोल प्ले करने वाला कौन सा एनिमल का सेट है। बस अपना ब्रेन वहीं पर लगाना है। फिर अपन इसमें देखें, फर्स्ट पे लोकस था, लेसिफर, एडीज, एडीज आता है, बाकी पर थोड़ा सा डाउट है, बट एडीज मच्छर पे आता, मस्का मक्खी पर भी है, और एनाफ्लीज ये भी आ गया, एनाफ्लीज की मलेरिया है, तो सेकंड ऑप्शन इसमें आ गया। क्यूलेक्स वेक्टर है बट लिमुलस नहीं है, वो कनेक्टिंग लिंक्स है, और एनाफ्लीज है फोर्थ में, बॉम्बिक्स टर्माइट्स वो नहीं है। सो करेक्ट आंसर तो जो इसमें जाता है बच्चों वो सेकंड ही जाता है, Aedes, Musca and Anopheles. So second answer is the correct. Clear? Now question number 23 आइएगा। क्वेश्चन नंबर 23 में which of the following is marine fish with bony endoskeletal. अब आ जाएगा बच्चों इस पे सीधा सा है पीसीस और पीसीस के अंदर दो सब क्लास कौन सी है, एक कॉन्ट्रिक्थिस और एक ऑस्टिक्थिस। हम जानते हैं बच्चों ऑस्टिक्थिस के अंदर एंडोस्केलेटल बोन का होता है। क्वेश्चन के अंदर क्लियर पूछा गया है बोनी एंडोस्केलेटल, यानी कि अपने को कॉन्ड्रिक्थिस के एग्जाम्पल्स को फोकस ही नहीं करना। अब बोनी के अंदर भी अपन ने इसमें पूछा गया एक्सक्लूसिवली मैरीन, जो एक्सक्लूसिवली मैरीन है, फ्रेश वाटर नहीं होना चाहिए, वो पर्टिकुलर मैरीन वाला ही होना चाहिए। यस, प्रिस्टिस अपन जानते हैं कॉन्ट्रिक्थिस है, सो रॉन्ग। एक्जोसिटस, यस मैरीन है।
कॉन्ड्रिक्थिस, ये कैरेकोडॉन ये भी नहीं है क्योंकि कॉन्ड्रिक्थिस है, पूछा है बोनी। एंड लेबियो ये बोनी है बट ये फ्रेश वाटर है, तो ये दोनों सर्ग ही हैं। बोनी एंडोस्केलेटल के अंदर रोहू जिसे अपन बोलते हैं, है ना, बट मैरीन पूछा गया है तो correct answer is the Exocoetus. चलिए जी, now next question 24, excretion by protonephridia with solenocyte is not found in, यानी कि चार ऑप्शन में कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं जिसके अंदर एक्सक्रीशन सोलेनोसाइट्स के द्वारा या प्रोटोनेफ्रिडिया के द्वारा नहीं हो, वही हमारा आंसर होगा। जिसमें सोलेनोसाइट या प्रोटोनेफ्रिडिया है वो हमारा आंसर नहीं होगा। क्लियर? सो जरा देखें, ब्रैंकियोस्टोमा इनमें तो है, एम्फियोक्सस इसका दूसरा नाम है लेंसलेट, ये तीनों एक ही एनिमल का नाम है। बट आ गया ऑर्निथोरिंकस, ये नहीं है, so correct answer is the fourth. Question number 25 फिर आ गया बच्चों। अब ये क्वेश्चन एसर्शन रीजन का नहीं है, ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। Read the following statement and choose the correct answer from the option given below. First statement A, reptiles have a three chambered heart. Clear, बिल्कुल परफेक्ट सही है यहां तक, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को छोड़ करके रेप्टाइल्स का हार्ट थ्री चैम्बर्ड यानी कि three and half chamber consider करते हैं, साढ़े तीन चैम्बर का हार्ट अपन कंसीडर करते हैं। लेकिन क्रोकोडाइल विच है टू चैम्बर, क्रोकोडाइल से तो बच्चों फोर चैम्बर हो जाता है। रेप्टाइल्स के अंदर यानी कि वेंट्रिकल में पार्टीशन स्टार्ट हो जाता है इवोल्यूशन के बेसिस पर, पर वो कंप्लीटली फोर चैम्बर नहीं होता, साढ़े तीन चैम्बर का होता है जिसको तीन चैम्बर अपन कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन क्रोकोडाइल में दो ही चैम्बर का हो, ये तो गलत हो गया, तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है। चलो सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं। Super class Pisces show single circulation whereas class Aves show double circulation, correct. जो सुपर क्लास पीसीज है उस पीसीज के अंदर यानी कि सिंगल सर्कुलेशन होता है, हार्ट ही दो चैम्बर का होता है, एक आट्रिया और एक वेंट्रिकल, सिंगल सर्कुलेशन ही होगा। लेकिन एविज के अंदर यानी कि एविज फोर चैम्बर हार्ट आ गया। अभी थोड़ी देर पहले कुछ, कुछ पिछले क्वेश्चन में अपन डिस्कस भी कर रहे थे, जहां पर भी फोर चैम्बर हार्ट है वहां डबल सर्कुलेशन, और जहां दो चैम्बर होगा तो वहां सिंगल सर्कुलेशन, एविज में double circulation. So B statement is correct but A statement is incorrect. तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आता है बच्चों, only statement B is correct. Clear?
चलिए जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाउ नेक्स्ट 26 पर आते हैं। Which one is not applicable for Meloidogyne incognita, a nematode of Aschelminthes? Meloidogyne incognita के लिए कौन सा एक लागू नहीं होता? चार स्टेटमेंट में से कौन सा एक स्टेटमेंट लागू नहीं होता? जो लागू नहीं होता वो हमारा आंसर होगा। एस्केहेलमिन्थिस के ऊपर सूडोसिलोमेट एस्केहेलमिन्थिस ये तो लागू होता है। और बच्चों NCERT में क्लियर लिखा हुआ है complete alimentary canal, digestive system, है ना, तो सेकंड स्टेटमेंट भी लागू होता है। And free living worm, yes ये रॉन्ग हो गया बच्चों यहीं पर, तो आगे भी अपन दिमाग क्या लगाएं, यस ये एप्लीकेबल इसके ऊपर नहीं है, तो ये बाकी निमेटोड्स प्लांट्स की यील्डिंग को कम करता है, यस अपन देखते हैं बायोटेक्नोलॉजी वगैरह पढ़ते हैं, वहां पर भी अपन पढ़ते हैं निमेटोड्स जो होते हैं पेड़ पौधों के अंदर वो कुछ गांठें वगैरह बना देते हैं, तो कुल मिलाकर के उस प्रोडक्शन रेट को कम करते हैं। तो बट इसके अंदर जो लागू नहीं होता वो तो एक ही है बच्चों, फ्री लिविंग वॉर्म्स। क्लियर। चलिए आइएगा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 27 पर। Which of the following is group of sanguivorous animal organism, यानी ऐसे कौन से इनके अंदर एनिमल्स का ग्रुप है, सेट है। सैंग्विवोरस बोले तो रक्तपोषी, जो खून चूस चूस करके अपना भोजन लेते हैं, जो खून पीते हैं, ठीक है। चलिए हिरुडिनेरिया सही है, सैंग्विवोरस है। फीमेल एनाफिलीज ये भी ठीक है, फीमेल एडीज ठीक है, बट बॉम्बिक्स रॉन्ग है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन गलत हो गया। लेसिफर लोकास्टा एप्लाइसिया ठीक है, एकाइनस रॉन्ग है। पेट्रोमाइजोन बिल्कुल है ना, डायनफिश के नाम से भी जानी जाती है, लैम्प्री जिसे अपन कहते हैं, सैंग्विवोरस है, खून पीती है। फीमेल क्यूलेक्स बिल्कुल फीमेल क्यूलेक्स भी पीता है। हिरुडिनेरिया लीच जोंक जिसे आ गया वो भी आ गया, और फीमेल एडीज यही आ गया। सॉल्मन फिश नहीं, बेलानोग्लोसस नहीं, ये तो बच्चों सीधा आंसर ही अपने को थर्ड मिल गया। यस, क्वेश्चन नंबर 27 में correct answer is the third. So now next question is 28 आएगा। Consider the following diagram of four organism and choose correct option for their matching. चार एनिमल्स के इसमें डायग्राम दिए हुए हैं, उसके अंदर उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशंस दी हुई है, वो इंफॉर्मेशंस क्या इनसे रिलेटेड सही है, जरा देखें अपन। पेलेमनियस जो बिच्छू को बिलोंग, बिच्छू का डायग्राम है। Excrete through blue books lungs, नहीं बच्चों, बुक्स लंग्स जो है एक तरह से रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं, सो ये तो करेक्ट नहीं है। जेलीफिश सो मेडूसा, नो, ये मेडूसा फॉर्म ओनली होकर के गलत हो गया।
है ना। करेक्ट ऑप्शन दिखना अपने को इसमें, यस ये तो सही हो गया ना, मेडूसा। टर्टल, टर्टल में गिल्स के द्वारा रेस्पिरेशन गलत, ये गलत, ये तो सही है। Ornithorhynchus mammal with mammary gland, यहां तक सही है, बट वीवीपेरस, क्योंकि बच्चों ऑर्निथोरिंकस वीवीपेरस नहीं है, ओवीपेरस है। तो यस, अभी थोड़ी देर पहले भी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन था मेडूसा एंड पोलिप्स का, जो सेक्सुअली और एसेक्सुअली पार्ट अपन ने बताया था कि मेडूसा सेक्सुअली होता है और पोलिप एसेक्सुअली। जेलीफिश का दिया हुआ है, show medusa only, second answer is the correct. Clear, diagram based question है और आइडेंटिफाई करना था, सही मैचिंग यही हो रही है। आइएगा क्वेश्चन नंबर 9 नेक्स्ट 29 पर आइएगा। An undifferentiated mesoglea is found in. Again बच्चों, जैसा कि भी थोड़ी देर पहले अपन क्वेश्चन में डिस्कस कर रहे थे, जो एनिमल्स डिप्लोब्लास्टिक होते हैं तो उनकी बॉडी की दोनों लेयर्स को गम के लाइक चिपकाने के लिए मीजोग्लिया प्रेजेंट होती है, बट मीजोग्लिया किसी जर्मिनल लेयर से डेवलप नहीं होती, ओरिजिन नहीं होती, उसका उद्विकास है ना। सिलेंट्रेट्स के अंदर जरा अपन ने डिस्कस किया था, तो ट्रिप्लोब्लास्टिक वैसे ही गलत हो गया, डिप्लोब्लास्टिक लाइक फेसुला ये वैसे ही गलत हो गया, और ट्रिप्लोब्लास्टिक लाइक नेरिस ट्रिप्लोब्लास्टिक होती गलत हो गया, बच गया एक ही ऑप्शन। और वैसे भी diploblastic coelenterate Obelia and Hydra दोनों सिलेंट्रेट को बिलोंग करता है, इसके अंदर मीजोग्लिया प्रेजेंट होता है, डिप्लोब्लास्टिक भी है, यही इसका मैचिंग इसका करेक्ट है। So fourth option is the correct answer in question number 29। चलिए जी, now next in question number 3030, और 3030 पर जरा अपन देखें यहाँ पर, which of the following phylum has character like, है ना, एक फाइलम के कुछ करेक्टर्स दिए हुए हैं और उस फाइलम को आइडेंटिफाई करना है। चलिए जी, पहला देखते हैं कॉम्ब प्लेट। कॉम्ब प्लेट आते ही सीधा आ गया बच्चों, सिलेंट्रेट से अलग करके बनाया गया छोटा फाइलम टीनोफोरा। कॉम्ब प्लेट उसी में ही है, बाकी और किसी में नहीं पड़ी अपन ने, लोकोमोशन में हेल्प करती है जो, है ना। बायोलुमिनिसेंस, बायोलुमिनिसेंस भी है, अंधेरे के अंदर उनके अंदर थोड़ा सा वो चमकते हैं, है ना। सी कैटे, समुद्र की बिल्ली या ऐसा भी कुछ नाम उनको दिया गया है। Commonly known as sea walnut, समुद्री वॉलनट के नाम से भी इनको अपन जानते हैं, तैरते हुए दिखते हैं। तो ये सारे तीनों करेक्टर्स जो हैं बच्चों टीनोफोरा को ही बिलोंग करता है, ठीक है। पॉरीफेरा को नहीं है, यूरोकॉर्डेट को नहीं है, एनालिडा को नहीं है। So correct answer is the Ctenophora.
Now question number 31, next, development by more than one larva stages is found in which of the phylum? कौन से फाइलम के अंदर जब उनका डेवलपमेंट होता है तो एक से ज़्यादा स्टेजेस होती है। देखो बच्चों, डेवलपमेंट दो टाइप के हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। जहाँ पर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है तो जाइगोट से ब्लास्टूला, गैस्ट्रूला, एम्ब्रियो वगैरह जो भी बनता है, फिर उसके बाद में बीच में लार्वा स्टेज आती है, लार्वा स्टेज, प्यूपा स्टेज वगैरह ऐसे बीच में आती है, उसके बाद फिर वो एडल्ट में आता है, है ना। तो इस कंडीशन के अंदर अपन उस डेवलपमेंट को इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कंसीडर करते हैं। और एक जहां पर एम्ब्रियो सीधा एक न्यू बॉर्न बेबी के अंदर या न्यू बॉर्न यंग वंस के अंदर कन्वर्ट होता है, उसको अपन डायरेक्ट डेवलपमेंट देते हैं। तो अपन ने लार्वा स्टेज कई जगह पर पढ़ी है, है ना, लेकिन आपने देखा हो तो प्लेटी हेलमिन्थिस के अंदर, है ना, टीनिया सोलियम वगैरह जहाँ पर है, इनके अंदर एक से ज़्यादा लार्वा स्टेजेस होती है, है ना। कई प्रकार के लार्वा आपने पढ़े होंगे, तो NCERT ने डिटेल से नहीं दिया, लेकिन उसने बिल्कुल क्लियर देखा है, कहा है कि इनमें लार्वा स्टेजेस बहुत ज़्यादा होती है, सर्केरिया, मेटासर्केरिया, है ना, इस प्रकार से बहुत सारी लार्वा स्टेज होती है। तो देखते हैं इसमें कौन से फाइलम में आता है। प्लेटीहेलमिन्थिस बिल्कुल सही जाता है, है ना, बट इकाइनोडर्मेटा नो, इनमें ज़्यादा लार्वा स्टेज, एक एनिमल में एक से ज़्यादा लार्वा स्टेज नहीं है। अलग अलग क्लास में कुछ अलग अलग लार्वा हो सकते हैं, बट जब डेवलपमेंट होता है तो लार्वा स्टेज एक से ज़्यादा होनी चाहिए। तो इकाइनोडर्मेट भी गलत है, कॉर्डेट के अंदर तो नहीं है, हेमिकॉर्डेट भी गलत है। सो एक ही आंसर इसमें जाता है बच्चों, प्लेटीहेलमिन्थिस। एक एनिमल के लार्वा का जब डेवलपमेंट होता है तो उसमें more than one larva stages उसमें प्रेजेंट है। So now next question, question number 32, ये भी मैच द कॉलम आ गया बच्चों, है ना। चलिए जी मैच द कॉलम देखते हैं। फाइजेलिया, जिसको पोर्तुगीज ऑफ मैन वॉर लिखा हुआ भी है, एंड लिमुलस लिविंग फॉसिल्स में आता है। तो ए का सेकंड और बी का थर्ड, फर्स्ट एंड थर्ड पे चले। अब आता है एनसाइलोस्टोमा, और एनसाइलोस्टोमा हुक वॉर्म फोर्थ, ये फोर्थ इस पे आ गया बच्चों, पहले पर याद आओ, बाकी तो ये है ही, ठीक है। चलिए जी बच्चों क्वेश्चन नंबर 33, 33 पर आइएगा। Regarding claspers which one is correct? Clasper के रेस्पेक्ट में कौन सा एक करेक्ट सही है? जो Tail fins in male Scoliodon bear clasper, no. Pelvic fin of female Scoliodon bear clasper. बच्चों टेल फिन और पेल्विक फिन, पेल्विक फिन पर क्लास्पर होती है, ये बात तो सही है, बट टेल फिन पर नहीं है, इसलिए मेल स्कोलियोडॉन गलत हो गया। पेल्विक फिन सही है बट फीमेल में स्कोलियोडॉन में हो, ये गलत हो गया, है ना। अब आता टेल फिन, तो टेल फिन तो जहां पर भी है वो वैसे ऑप्शन गलत हो गया, पहला और तीसरा तो वैसे हो गया। पेल्विक फिन सही जाता है लेकिन क्लास्पर मेल में होती है, फीमेल में नहीं होती, इसलिए स्कोलियोडॉन। अब स्कोलियोडॉन के अकॉर्डिंग अपने को सेकंड और फोर्थ में थोड़ा सा अपन ब्रेन लगाएं और फीमेल में नहीं होती इसलिए वहीं पर इसको रिजेक्ट कर दो। Fourth option is the correct. Question number three four thirty four, heart in Pisces. Pisces यानी मछलियों का, मत्स्य का जो हृदय होता है वो कितने चैम्बर का होता है? दो चैम्बर, एक आर्टरिया एक वेंट्रिकल, सिंगल सर्कुलेशन, है ना। First option two chamber and one auricle and one ventricle. Clear, first option is correct. बाकी और पर टाइम ही वेस्ट क्यों करें ना। Question number one next three five thirty five आइएगा। Match the column, match the column first and second, choose correct option. Clear. Lateral lines किनके अंदर प्रेजेंट है? कॉम्प्लेट टीनोफोरा, यानी ए लेटरल लाइंस जो आती है कॉम्प्लेट टीनोफोरा, डी में फर्स्ट, तो थर्ड एंड फोर्थ पे लगाएं। A fourth lateral line Osteichthyes आ गया। बी रेडुला मोलस्का में होता है, अभी थोड़ी देर पहले भी डिस्कस किया था। और पैरापोडिया एनेलिडा में कौन से भी आता है? यस, थर्ड तो हो ही नहीं सकता, सॉरी फोर्थ तो हो ही नहीं सकता बच्चों, इसके अंदर आ गया, एक मिनट, कॉम्प्लीट टीनोफोरा सही है। Water vascular system, water vascular, water vascular Echinodermata, B third, A fourth, B third and C का फर्स्ट, डी बोले तो कॉम्प्लीट फर्स्ट, यस, ये आ गया, second option is the correct. ठीक है बच्चों, चलिए जी, second option is the correct. Now question number 36, adult Branchiostoma differ from adult Ascidia, है ना। यूरोकॉर्डेट जिसमें एसिडियंस है और ब्रैंकियोस्टोमा, दोनों के एडल्ट में क्या डिफरेंस है वो आइडेंटिफाई करना है। तो प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड, बिल्कुल यही एक इसमें डिफरेंस आता है, क्योंकि ब्रैंकियोस्टोमा में होल लाइफ रहती है, पूरी बॉडी में रहती है, और एसिडिया में ओनली नोटोकॉर्ड टेल में होती है, ये डिफरेंस है। बाकी मेरीन हैबिट दोनों में है, होम्योथर्मस दोनों में है, प्रेजेंस ऑफ वर्टिब्रल कॉलम दोनों में है, बट डिफरेंस जो क्रिएट करने वाला स्टेटमेंट है वो एक ही है, इसमें टेल में होती है और इसमें होल बॉडी में होती है। सो ये वाला आंसर इसमें करेक्ट जाता है 36 में। Question number next 37, Musca, Drosophila, Culex belong to order. ये प्राइमेटा नहीं आता, अपन जानते हैं प्राइमेटा के अंदर प्राइमेट्स, मैमल्स, इंसेक्टा, कीट वगैरह आते हैं, है ना, बट उसके अंदर डायप्टेरा, इसका करेक्ट आंसर आता है कि कौन से ऑर्डर डायप्टेरा ऑर्डर को बिलोंग करते हैं, मस्का, ड्रोसोफिला और क्यूलेक्स, यानी कि मॉस्किटोज। ऑर्डर के रेस्पेक्ट में आंसर चूज करना है, ऑप्शन चूज करना है, सो डायप्टेरा में आता है करेक्ट। क्लियर? चलिए जी बच्चों, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 38, 38, 38, फिर एसर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन है, और एसर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन में देखें वो है बच्चों claspers are present in male of class Chondrichthyes. यह सभी थोड़ी देर पहले ही अपन ने डिस्कस किया, स्कोलोडॉन मेल पेल्विक फिन पर क्लैस्पर प्रेजेंट होती है, बिल्कुल करेक्ट है। सो एसर्शन तो करेक्ट है। अब आता है इन मेल एक्जोसीटस, एक्जोसीटस आ गया बच्चों, इसके अंदर कौन सा, ऑस्टिक्थिस में आ गया। क्लास्पर हेल्प इन कॉपुलेशन, वैसे बच्चों एक्जोसीटस कॉन्ड्रिक्थिस में, उसमें ऑस्टिक्थिस में है, तो एक्जोसीटस ऑस्टिक्थिस में आने के कारण क्लास्पर इनमें एब्सेंट है। तो यानी कि एसर्शन तो सही है बट रीजन फॉल्स है।
क्योंकि एसर्शन कॉन्ड्रिक्थिस के रेस्पेक्ट में है और रीजन ऑस्टिक्थिस के रेस्पेक्ट से दे रहा है, तो यहीं पर इसमें थर्ड ऑप्शन आ गया। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 4040 पर आते हैं और four zero sorry three nine thirty nine पर आते हैं। 3939, which one incorrect about protochordate. Protochordate के बारे में इनकरेक्ट को फाइंड आउट करना है। एक्सक्लूसिवली मैराइन, क्या ये पूर्ण रूप से समुद्री होते हैं? बिल्कुल सही है। Comprises tunicates and cephalochordates, yes, इनके अंदर क्या ट्यूनिकेट्स और सिफेलोकॉर्ड्स आते हैं? यस बिल्कुल, ascidian, Branchiostoma. And all adults have notochord, इनके अडल्ट में नोटोकॉर्ड होता है, यस, किसी के अंदर ओनली टेल्स में होती है और किसी के अंदर होल बॉडी या पूरी बॉडी सरफेस पर प्रेजेंट होती है, थोरेक्स टू टेल तक। देन इनकरेक्ट पूछा, हाँ, all adult have notochord, no, incorrect के रेस्पेक्ट में ऑल अडल्ट हैव नोटोकॉर्ड, सभी अडल्ट नोटोकॉर्ड रखते हैं, यही इसके अंदर बच्चों है ना, इसमें गलत हो गया। बाकी तो ये तो सही है, एसिडिया, साल्पा, ब्रैंकियोस्टोमा ये प्रोटोकॉर्ड्स में आते हैं, इसलिए प्रोटोकॉर्डेटा में तो इनकरेक्ट वाला आ गया, वो तो एक ही आ गया बच्चों कि सबके अडल्ट के अंदर है ना, तो ये ही इसमें इनकरेक्ट आंसर आता है, थर्ड ऑप्शन इज इनकरेक्ट। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 4040 और 4040 में आता है बच्चा, which of the following is not a character of class Cyclostomata. Cyclostomata का कौन सा एक करेक्टर नहीं है? एक्टोपैरासाइट ऑफ सम फिशेस सही है, 6 to 15 pairs of gill slits ये भी सही है, माइग्रेट टू फ्रेश वाटर यानी मैरीन से फ्रेश वाटर में फॉर स्पॉनिंग के लिए जाती है, ये बात भी बिल्कुल सही है। पेयर्ड फिन, इनमें पेयर्ड फिन नहीं होती। फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। इस रेस्पेक्ट में आंसर चूज करना, नोट करेक्टर। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 4141 है ना, इस पर आते हैं। नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट लाइफ, पूरे जीवन भर चिरस्थायी उसमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है life. Gill slits are without operculum, teeth are modified placoid scales are may be characteristic which of the subphylum, कौन से सबफाइलम में? Chondrichthyes, Osteichthyes, Cyclostomata, no, only vertebrate, vertebrate part में आती है, है ना। सब फाइलम के रेस्पेक्ट में पूछा है और Vertebrata. Fourth option is correct.
Question number four to forty two आएगा, देखते हैं। Read the following statement carefully and choose the correct answer from the option given flow below. Correct अपने को स्टेटमेंट, करेक्ट आंसर, ठीक है। पहला आता है in arthropod such a prawn statocyst act as balancing organ. क्या प्रॉन के अंदर बॉडी बैलेंस करने के लिए स्टेटोसिस्ट ऑर्गन होते हैं? गलत है। Mollusca is the second largest phylum, ठीक है, of animal kingdom which include Limulus, wrong हो गया लिमुलस की वजह से। एंड ए करेक्ट है प्रॉन का, ए तो करेक्ट है बट बी वाला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, है ना। प्रॉन में स्टेटोसिस्ट है बैलेंसिंग ऑर्गन, ठीक है। मोलस्का में सेकंड लार्जेस्ट फाइलम, बट लिमुलस की वजह से गलत हो गया। सी कहता है बच्चों इंसेक्ट आर बाइलेटरल सिमेट्री, सही है। ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, सही है। सेगमेंटेड बॉडी होती है, ठीक है। और सिलोमेट एनिमल है, ये बात भी सही है। तो इसके अंदर बच्चों एक तो ए करेक्ट जा रहा है और एक सी करेक्ट जा रहा है, बट ये नहीं जा रहा। बाकी के भी पढ़ते हैं, डी वाले भी। मोलस्का है सेगमेंटेड बॉडी, डिस्टिंक्ट हेड। बच्चों मोलस्का में अनसेगमेंटेड बॉडी होती है, सो डी भी गलत हो गया। और एक स्टेटमेंट और रह गया ई वाला, in all echinodermates digestive system is complete with mouth on dorsal and anus on ventral. बस यही गलत हो गया इसमें, तो ये भी गलत हो गया। तो दो ही है, A and C are correct. Clear. चलिए जी नेक्स्ट है बच्चों इसके अंदर क्वेश्चन नंबर 42 के बाद 43 आएगा। 43 पर consider the following animal, cobra, krait, python, stingray, calotes, vipers. Select the correct group of poisonous snake. फिर आ गए बच्चों, पॉइजनस हो सकते हैं लेकिन अपने को इनमें से ओनली पॉइजनस स्नैक्स वाले को ही फाइंड आउट करना है। कोबरा पॉइजनस स्नैक है, क्रेट भी है, पाइथन स्नैक में है बट नॉन पॉइजनस है, स्टिंगरे पॉइजनस है बट ये जो है स्नैक नहीं है, कैलोटिस नहीं, वाइपर। सो इसके अंदर ए बी एफ ये स्नैक में पूछा है और ये पॉइजनस स्नैक्स के रेस्पेक्ट में पूछना है, तो third answer is the correct. चलिए जी बच्चों, question number four four forty four आएगा। Question number four four forty four, lamprey lives in marine environment but migrates to fresh water for the purpose of. अभी शायद पहले भी ये क्वेश्चन आया हुआ था साइक्लोस्टोमेट्स के रेस्पेक्ट में, ये स्पॉनिंग के लिए या रिप्रोडक्शन के लिए फ्रेश वाटर के अंदर जाती है, है ना। तो यानी कि मैरीन से फ्रेश वाटर में किस पर्पज से जाती है, फीडिंग करने के लिए? नो, मैरीन वाले हैं तो, क्योंकि तो वैसे पैरासाइट है। In search of mates, mating के लिए, मैटिंग के लिए नहीं, स्पॉनिंग के लिए जाती है बच्चों। तो third option is the correct answer. Question number इसके अंदर आ गया, वो आ गया बच्चों, read the following statement for the first triploblastic animals. Evolution के रेस्पेक्ट में देखना है, विकास के रेस्पेक्ट में, इवोल्यूशन के रेस्पेक्ट में देखना है बच्चों, ठीक है। Which of the following statement correspond to these animals. चलिए जी देखते हैं। प्रोसेस सिलोम, तो इवोल्यूशन के, यस, दोबारा पढ़ दूं मैं यहां पर, है ना। और वो है बच्चों इसमें read the following statement for the first triploblastic animal, evolution के रेस्पेक्ट में देखना है। तो डायरेक्ट सिलोमेट नहीं, पहला ये वाला आएगा, सही है, और प्रोटोनेफ्रिडिया ये वाला भी ठीक है, and is exemplified by the planaria, ठीक है। इवोल्यूशन के रेस्पेक्ट में, with respect to evolution, second, उसके बाद ये नहीं, second, fourth and fifth, third option is the correct. Clear? हाँ जी बच्चों, now next question 46, question number 46 में है बच्चों, तो given below are four matching of an animal and its kind of respiratory organ, which of the following is incorrect matching.
यानी कि बच्चों यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर एनिमल्स के नाम और उनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के नाम, श्वसन अंगों के नाम के मैचिंग दिए हुए हैं, उनके ग्रुप यानी कि सेट दिए हुए हैं। इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है यानी कि असत्य कौन सा है, वही हमारा आंसर होगा। करेक्ट वाला हमारा आंसर नहीं है, इनकरेक्ट वाला आंसर है। जैसा एडीज है उसमें ट्रेकियल सिस्टम, तो आर्थ्रोपोड्स के अंदर अपन रेस्पिरेशन ट्रेकियल सिस्टम के थ्रू पढ़ते हैं, तो ये तो करेक्ट मैच है। स्कॉर्पियन बुकलंग्स है ना, ये भी करेक्ट मैच है। स्कॉर्पियन के अंदर बुकलंग्स, उसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन है। सी स्क्वार्ट, उसके अंदर फेरिंजियल गिल स्लिट्स के थ्रू होता है, ये मैचिंग भी करेक्ट है। डॉल्फिन, उनके अंदर स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन होता है, जबकि इनके अंदर स्किन वाला यानी क्यूटेनियस रेस्पिरेशन नहीं होता, इनके अंदर पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है। सो जो इनकरेक्ट मैचिंग है वो फोर्थ है। सो 46 के अंदर फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट, ठीक है। Now next question is 47, question number 47, lamprey. So बच्चों लैम्प्रे के रेस्पेक्ट के अंदर अपने को जो स्टेटमेंट देखना है वो देखते हैं कौन सा सही है, यानी कि मे और may not be possess jaw, तो यानी कि इनमें जबड़ा उपस्थित अनुपस्थित होता है, ये उपस्थित वाला जो पार्ट है मे वाला, ये रॉन्ग हो गया इसमें, इसलिए स्टेटमेंट सही नहीं है। Are included in division Agnatha, ये एग्नेथा, जबकि बच्चों लैम्प्री जो है ये बिना जबड़े वाली मछलियां फॉल्स फिशेस में आती है, तो इनके अंदर एग्नेथा होने की वजह से ये भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Possess an elongated body with gill slits for respiration, yes, 6 to 15 pairs of gill slits इनके अंदर प्रेजेंट होती है। So third option is correct. आगे आ गया are divided scale and possess paired fin, ये भी रॉन्ग है और ये भी रॉन्ग है, इसके अंदर दोनों ही इसमें रॉन्ग है। सो बच्चों लैम्प्रे के रेस्पेक्ट के अंदर थर्ड ऑप्शन वाला स्टेटमेंट करेक्ट जाता है। So correct answer is the third. Now next question 48 आएगा बच्चों। 48 के अंदर which of the following is incorrect option, यानी कि चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, उनमें से जो इनकरेक्ट है वो अपना आंसर होगा। फर्स्ट है Archaeopteryx is the missing link between reptiles and Aves, ये करेक्ट है क्योंकि आर्कियोप्टेरिक्स एक प्रकार का मिसिंग लिंक है, विलुप्त योजक कड़ी के अंदर जाना जाता है, जो रेप्टिलिया और एवीज दोनों के कैरेक्टर फीचर इसके अंदर प्रेजेंट है। सो ये स्टेटमेंट इसका करेक्ट है। Then cloaca is present in Balaenoptera, Balaenoptera बोले तो वेल, वेल के अंदर क्या क्लोएका प्रेजेंट है, वेल मैमल्स में आता है, उसके अंदर क्लोएका एब्सेंट होता है। सो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। So second option is correct, बाकी के स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Physalia digestion both type extra और इंट्रासेलुलर होता है सिलेंडर उसमें, है ना, और डॉल्फिनस विविपेरस होता है, ये भी ठीक है, डॉल्फिन विविपेरस है। सो now next question 49 आइएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर 49 पर।
यस, इसके अंदर भी अपन आइडेंटिफाई करते हैं बच्चों। Select the correct option, identify A B and C. इसमें से ए बी एंड सी को आइडेंटिफाई करना है। वर्टिब्रेट्स को एग्नेथा एंड ग्नेथास्टोमेटा, यानी कि बिना जबड़े वाले और जबड़े वालों के अंदर क्लासीफाई किया गया है। अब आता क्लास ए जो एग्नेथा में आता है, साइक्लोस्टोमेट्स, जैसा कि अब अपन पिछले क्वेश्चन में डिस्कस करते चल रहे थे, लेम्प्रे में पेट्रामाइजोन है ना, डॉइन फिश जिसे भी अपन कहते हैं, तो ए तो ये हो गया। और यस बी पीसीस भी आ गया, कॉन्ड्रिक्थिस एंड ऑस्ट्रिक्थिस, ये पीसीस के अंदर आ गया। और सी जो है साइक्लोस्टोमेटा में आ गया। यस, ये टेट्रापोडा में, सी टेट्रापोडा, ये टेट्रापोडा में आ गया। So correct answer is the second. So 49 का second option is the correct. Now question number 50, yes question number 50 के अंदर भी देखिएगा बच्चों, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है क्लियर, एक चार्ट दिया हुआ है, जीनस नेम, करेक्टर्स दिया हुआ है, class phylum, in which one of the following genus name and its two character, यानी कि जीनस का नाम दिया उसके साथ में उसके दो करेक्टर्स दिए हुए हैं और फिर बाद में उसके क्लास और फाइलम दिया हुआ, उसमें जो करेक्ट मैच है वो करेक्ट मैच को अपने को आइडेंटिफाई करना है। यस, पहला आता है एडवेंशिया, सिलेंट्रेट का आता है, बिल्कुल सिलेंट्रेट का एग्जाम्पल है जीनस नेम। नीडोब्लास्ट है, टिश्यू ऑर्गन है, सिलेंट्रेट है, यही पार्ट इसके अंदर सही हो गया। बाकी एस्केरिस बॉडी सेगमेंटेड गलत हो गया, एनालिड गलत हो गया, फ्रॉग टिम्पेनम रिप्रेजेंट ठीक है, और फर्टिलाइजेशन इंटरनल ये गलत हो गया, एंड टेरोपस जो बैट है स्किन प्रोसेस है ठीक है, बट ओवीपेरस गलत हो गया, मैमल ठीक है, वीबी और वीवीपेरस आता है। So first option is the correct, clear. Now question number 51, yes question number 51 में आएगा which is the correct order of evolution. Evolution के बेस पर सही सीक्वेंस क्या है, चलिए जी देखते हैं इसके अंदर। यूस्पंजिया, उसके बाद सिलेंट्रेटा पोरीफेरस हाइड्रा, फिर अमीबा आ गया, यहां आकर के गलत हो गया, सीक्वेंस सही चल रहा था। एस्केरिस है, अमीबा, यहां आकर के गलत हो गया, ठीक है बच्चों। अमीबा सिंगल सेलुलर है, सिंगल सेल के बाद मल्टी सेलुलर है, फिर टिश्यू पार्ट है और फिर उसके बाद में ऑर्गन पार्ट है। सो सही सीक्वेंस के अंदर अमीबा से Euspongia, Porifera, Coelenterata and Aschelminthes. So evolution का सही सीक्वेंस को रिप्रेजेंट करने वाला करेक्ट आंसर थर्ड है। सो 51 का third answer is correct. Now next question is 52।
Given below is the list of some animals. कुछ एनिमल्स की इसमें लिस्ट दी हुई है बच्चों, ठीक है। Chelone, Testudo, Aptenodytes, Nephron, Neophron, Pavo, alligator, Hemidactylus, Bungarus, Corvus, Columba. How many of them are homeothermal animal? Homeothermal animal identify करना है। कौन से एनिमल बच्चों? ये वाले। बस इस क्वेश्चन में अपने को केवल यही आइडेंटिफाई करना। होम्योथर्मल ये भी है टू, ठीक है, देन पेवो है, नियोफ्रॉन है और Aptenodytes. One two three, one two three four five, five, five वाला part, second option is correct. Yes बच्चों, होम्योथर्मल के अंदर फाइव एनिमल्स आते हैं, बाकी पोइकिलोथर्मल एनिमल है, रेप्टाइल्स है, पोइकिलोथर्मल है। So now in 52 question second option is correct answer and next question is 53। What is the common between whale, elephant, tiger and horse? यानी कि वेल में, एलिफेंट में, टाइगर में, हॉर्स में, इन सब के अंदर क्या कॉमन फीचर है? Well develop ear pinna, ear pinna present नहीं है, बट ईयर पिन्ना है, ईयर पिन्ना है, ईयर पिन्ना है। ईयर पिन्ना के रेस्पेक्ट के अंदर कोई नहीं है, but body covered by scale, गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, कॉमन नहीं है, common feature. Number of cervical vertebra seven होती है सबके अंदर, ये फीचर कॉमन है। गैस्टेशन पीरियड, वैसे भी बच्चों सब एनिमल का गैस्टेशन पीरियड अलग अलग है। सो ओवरऑल फाइनल कंक्लूजन करें अपन तो सीधा सा बच्चों इनमें सबके अंदर सर्वाइकल पार्ट के अंदर वर्टिब्रा सेवन होती है। साइज अलग अलग हो सकते हैं बट वर्टिब्रा नंबर ऑफ इसमें प्रेजेंट है। So correct answer is the third. So now next question is 54 आएगा बच्चों। Match the column first with column second and choose correct option, यानी कि इस कॉलम के अंदर करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। ए बोले तो लेपिडोटेरेन, लेपिडोप्टेरन ए जो इस पार्ट में आता है ये होता है बच्चों आर्मी वॉर्म। ए का सेकंड, एक में ही आ रहा बच्चों, ए का सेकंड, बाकी में दिमाग लगाओ या मत लगाओ, बात स्ट्रेटेजी तो यही कहती है। बी चलो थर्ड को देख लेते हैं, एनसाइलोस्टोमा थर्ड, यस आ गया। वुचुरेरिया फाइलेरिया वार्म आ गया, फेरेटिमा अर्थवॉर्म आ गया। वैसे ही बच्चों इसमें सॉरी ए का सेकंड दिया ना, ये गलत है इसमें।
ये है इसके अंदर, ये नहीं है। Second option is the correct. चलिए जी, question number 55, which is not character of Balanoglossus. Balanoglossus का करेक्टर नहीं है। Body organisation is organ system level, बिल्कुल सही है बच्चों। बेलानोग्लोसस के अंदर ऑर्गन सिस्टम लागू होता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल पर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। बॉडी सिलेंड्रिकल शेप है, ये बात भी सही है। And circulation is close type, close type नहीं है, circulation is open type. Excretion proboscis, उसके प्रोबोसिस के अंदर एक्सक्रीटरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ये बात भी सही है। सो, इसके अंदर नॉट करेक्टर, ये वाला करेक्टर इसमें नहीं है। So third option is correct in 55 question. Now next 56 question, which statement are correct for Columba. Columba बोले तो बच्चों पिजन, कबूतर के रेस्पेक्ट में कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? Hind limb generally have scales, सही है। आर मॉडिफाइड फॉर वॉकिंग, ये भी सही है। फ्लाइंग, ये बस बच्चों ये वाला स्टेटमेंट इसमें गलत हो गया, ठीक है, बाकी ये तो सही है। सो पहला गलत हो गया इसमें। अब आता they are poikilothermal, no homeothermal है, ये भी गलत। Digestive tract have additional chamber crop and gizzard, बिल्कुल सही है। Body covered by epidermal scale and scute, ये भी गलत हो गया। So third option is correct in 56 question, है ना? Yes. Now next question is 57। चलिए जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 57 वही मैच द कॉलम है। तो मैच द कॉलम के अंदर देखें, वन को सेकंड से करेक्ट ऑप्शंस को चूज करना है, क्योंकि बच्चों कई बार ये आता है कि इनकरेक्ट वाला कौन सा है, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शंस अपने को चूज करना है, इनका सीक्वेंस क्या है। चलिए जी देखिएगा, ए बोले तो एडेमसिया, और एडेमसिया जो आता है सी एनामोन सिलेंट्रेट के अंदर आता है, बिल्कुल ठीक है। एंड मेंड्राइना ब्रेन कोरल में आता है, यस मेंड्राइना। एंड गोरगोनिया, गोरगोनिया बोले तो सी फैन, गर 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 गर, जो पुराना पंखा होता है कैसे चलता है बच्चों, गर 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 गर, तो गर गर से गोरगोनिया, गोरगोनिया बोले तो सी फैन। ये बच्चों NEET के अंदर आया हुआ भी क्वेश्चन है और ये फंडा है, कई बार ये कई बार आ चुका क्वेश्चन, मतलब many time repeated question, asking question है, गोरगोनिया सी फैन है ना, ये ये गोरगोनिया सी फैन इसके साथ है, फोर्थ के साथ, ठीक है। बाकी पेलेंटुला ये रह गया सी पेन।
चलो जी बच्चों, इसके अंदर देखें तो ए का थर्ड, यस, एंड बी का सेकंड, सेकंड एंड फोर्थ में चलें, सी का फोर्थ, सी का फोर्थ, ये आ गया, fourth option is correct, direct. चलिए जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 58 आइएगा। क्वेश्चन नंबर 58 में consider the following diagrammatic view regarding coelom. Coelom के रिगार्डिंग अपने को देखना है तो ए सिलोमेट में है, बी डायग्राम सुडोसिलोमेट में है और सी डायग्राम एसिलोमेट में है। और ए दिया हुआ है एसिलोमेट जो तो गलत हो गया है ना, बी दिया है सुडोसिलोमेट बट उसके एग्जाम्पल्स इसमें रॉन्ग है। ए is यूसिलोमेट यानी सिलोमेट है और सिलोमेट में Nereis prawn nephron neophron, yes third option इसमें करेक्ट आता है बच्चों, यानी कि एक मिनट क्वेश्चन चेंज नहीं हुआ। हाँ जी बच्चों, consider the following diagrammatic view regarding coelom. जो डायग्राम दिए हुए हैं ना, हम जानते हैं कि NCERT के अंदर ये तीनों डायग्राम दिया, सिलोम का है, सुडोसिलोम का है, एसिलोमेट का है। अब इसमें अपने को ये देखना ए वाला किसके रेस्पेक्ट में है और उससे रिलेटेड एग्जांपल्स। क्लियर? अब जरा इसके अंदर अपन देखें तो ए सिलोमेट गौरगोनिया वगैरह ये रॉन्ग हो गया। सीधा सा है बच्चों, ए सिलोमेट यो सिलोमेट है, नेरिस प्रॉन नियोफ्रान, यही इसके अंदर मैचिंग करेक्ट जाती है। सो 58 का third option is correct. Now question number 5959 आएगा बच्चों। 5959 के अंदर when any two plane passing through central axis of body divides the organism in two identical halves, यानी कि किसी एनिमल की सेंट्रल एक्सिस से बॉडी को टू आइडेंटिकल हाफ पार्ट के अंदर डिवाइड करना है। This type of symmetry is not found in, ये नॉट फाउंड इन में पूछा गया है, जिसमें पाया जाता है वो नहीं, जिसके अंदर नहीं पाया जाता उसके अंदर पूछा गया है। पहला ऑप्शन है the organism which show metagenesis, the organism which has comb plate, उसके अंदर तो बाई रेडियल आती है, ऊपर वाले में रेडियल है। And the adult organism which has water vascular system, no. All acoelomate triploblastic organism, fourth is the correct answer बच्चों, सीधा इसके अंदर एसिलोमेट के अंदर है और किसी भी इक्वल पार्ट से इसको टू हाफ पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकते हैं रेडियल सिमेट्री में। Now question number 6060, इक्थियोफिस बिलोंग, हम जानते हैं बच्चों इक्थियोफिस एम्फीबियंस है और लिम्बलेस है, यानी कि ये एम्फीबियन होने के साथ साथ इसके अंदर लिम्ब्स नहीं पाए जाते, ना फोर लिम्ब है ना हाइंड लिम्ब्स है, है ना। सुपर क्लास टेट्रापोडा उसके अंदर बिलोंग करता है। हाँ, इसके रिलेटेड है, it has two pair of walking limb, गलत हो गया क्योंकि ये बच्चों लिम्बलेस है। मिक्स हैबिटेट, एक्वेटिक भी है, terrestrial means damp and earth swamp में है, कीचड़ वगैरह उसके अंदर। Yes, tympanum represent ear, no. Monoecious, no, ये मोनोसियस नहीं है, डायोसियस है, यूनिसेक्सुअल एंड एक्सटर्नल फर्टिलाइज, यानी कहने का मतलब बच्चों इक्थियोफिस से रिलेटेड सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट जाता है, मिक्स हैबिट ये भी करेक्ट है इसके अंदर, और डैम्प अर्थ स्वैम्प ये वाला पार्ट करेक्ट है। चलिए जी नेक्स्ट है बच्चों इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स वन सिक्सटी वन, और सिक्स वन सिक्सटी वन में आता है member of which phylum may be parasite of plant, यानी कि चार ऑप्शन में चार एनिमल्स के नाम या एनिमल कुछ भी ऑर्गेनिज्म उनके नाम दिए हैं जो प्लांट के अंदर भी पैरासाइटिक रोल प्ले करता है, वो अपना ऑप्शन होगा। और जैसा कि अपने पहले पिछले में भी इससे पहले भी क्वेश्चन आ चुका था रिड्यूस प्लांट पार्ट यील्डिंग के अंदर, वहां पर भी अपन ने डिस्कस किया था और बोला था मैंने इसी पेपर के क्वेश्चन के अंदर निमेटोड्स है ना, और इसके अंदर जो क्वेश्चन आता है एस्केहेलमिन्थिस में कुछ निमेटोड्स होते हैं जो प्लांट के पैरासाइट भी होते हैं, एनिमल के पैरासाइट नहीं, प्लांट के अंदर भी वो पैरासाइट का रोल प्ले करता है। सो एनालिडा नहीं है, इकाइनोडर्मेटा नहीं है, एस्केहेलमिन्थिस है, निडेरिया नहीं है। So Aschelminthes is the correct answer. Clear. चलिए जी क्वेश्चन नंबर 62 आइएगा। क्वेश्चन नंबर 62 के अंदर sexual dimorphism is not found in, sexual dimorphism यानी कि मेल और फीमेल दोनों सेक्स का डायमॉर्फिज्म जिनमें क्लियर देखने को नहीं मिले, नेरिस में प्रेजेंट है, लीच यानी एनालिडेंस में नहीं है। जैसे अर्थवॉर्म है उसके अंदर सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म नहीं है मेल और फीमेल, क्योंकि वो बाइसेक्सुअल होते हैं, है ना, मेल और फीमेल दोनों सेक्स एक ही एनिमल में होते हैं। एस्केरिस में मेल और फीमेल दोनों सेपरेट होते हैं, एपिस के अंदर भी मेल फीमेल अलग हैं, है ना, और इसमें एक ही आंसर आ गया बच्चों, करेक्ट आंसर लीच एनालिडा, जिसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म नहीं है, तो लीच में आ गया। So correct answer is the second. Now question number 63, now next question 63, hookworm and filaria, filarial worm are, दोनों क्या है? बोथ आर डायोसियस, बिल्कुल सही है। डायोसियस बोले तो बच्चों यूनिसेक्सुअल, ठीक है ना, यानी मेल अलग होता है और फीमेल अलग होता है। सेकंड कहता है मोनोसियस, यानी कि ये तो बाइसेक्सुअल बोल गया बच्चों, है ना, ये रेस्पेक्टिवली और बोल गया तो नहीं है। बोथ आर मोनोसियस तो वैसे भी गलत हो गया, डायोसियस मोनोसियस यानी कि सेकंड थर्ड फोर्थ ऑप्शन इसमें गलत जा रहा है। बोथ आर यूनिसेक्सुअल बोले तो डायोसियस होते हैं। So second first option is correct answer. Now next question 64। Yes, in aquatic annelids like Nereis है, which of the following is help in the swimming, है ना। एनालिड्स के अंदर भी बच्चों कुछ मेंबर जो है उनके एक्वेटिक होते हैं और उनके अंदर स्विमिंग करने के लिए कुछ बॉडी पार्ट्स होते हैं, तो वो कौन हेल्प करते हैं? क्या पैरापोडिया? बिल्कुल सही है, नेरिस में पैरापोडिया होते हैं, सकर्स उसमें नहीं है, सीटी नहीं है, जॉइंटेड वॉकिंग लेग्स नहीं है, parapodia is the correct answer. Now question number, next question, question number 6565 आएगा। इसमें बिल्कुल डायग्राम दिया बच्चों, A and B diagram are given below, which characters is not match with them. इन दोनों में से कौन से करेक्टर्स नहीं है, यानी कि A and B are bilateral symmetrical, ये करेक्टर तो इनके अंदर है बच्चों, है ना। और A and B does not have separate male and female, बिल्कुल ये बात भी सही है। A and B show internal fertilization, ये भी करेक्ट है, है ना। नोट मैच में तो एक ही आता बच्चों, ट्रिप्लोब्लास्टिक एंड सिलोमेट, ये वाला गलत हो गया बच्चों, इसकी पॉइंट ऑफ व्यू से फोर्थ आंसर इसका करेक्ट जाता है, ठीक है। चलिए जी, now next question 6666, in echinodermate digestive system is complete and mouth is present on the ventral side, X में वेंट्रल आ गया, and anus present on the dorsal side. In this X and Y, ventral and dorsal respectively. Yes, पहला ऑप्शन ही करेक्ट आ गया बच्चों, यहां पर ये वेंट्रल और ये dorsal. So first option is correct. Now next question 6767, which one of the following statement is true? All bilaterian are deuterostome, गलत है। Eumetazoans do not have tissue level organization, ये भी सही नहीं है। Annelid, arthropod, mollusca are protostomia, protostomous होते हैं। यस, ऑल ड्यूटेरो, ना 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 बच्चों, बच्चों इसमें direct third answer is correct आता है। चलिए जी, now next question 6868, Which of the following absorb nutrient from host directly through their body surface? यानी कि बच्चों जिनके अंदर एक तरह से एलिमेंट्री कैनाल का पूरा पार्ट नहीं है और डायरेक्ट बॉडी सरफेस से ही डाइजेस्टेड फूड एब्जॉर्ब कर लेता है। टीनिया सोलियम, यस। सीपिया नो बच्चों, सीपिया तो रेडुला वगैरह उससे फीडिंग करते हैं फिर खाते हैं। कोलंबा पीजन आ गया, Obelia coelenterate, intra extra cellular digestion, digest करना पड़ता है। So Taenia solium is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन 68 का first answer is correct. Now next question 69 आएगा, which of the following is not marine water bony fish? यानी कि मैरीन वाटर बोनी फिश हो वो नहीं है। एक्जोसिटस बिल्कुल ये ऑस्टिक्थिस है, एक्जोसिटस, और मैरीन में है। सी हॉर्स जिसे हिप्पोकैम्पस कहते हैं, ये भी मैरीन और बोनी फिश है। हिप्पोपोटामस, यस बच्चों हिप्पोपोटामस, ये बोनी फिश, ये मैरीन नहीं है। हिप्पोपोटामस मतलब दरियाई घोड़ा, जानते ना, यस। फ्लाइंग फिश, यस वो भी नहीं है। सो, इस क्वेश्चन के अंदर मैरीन वाटर बोनी फिश के रेस्पेक्ट में पूछा है तो ये नहीं है, बाकी तो है। चलिए जी, हिप्पोपोटामस नहीं है। यस बच्चों, now next question is 7070। Yes, 7070, which of the following group of an animal which belong to phylum echinodermate and mollusca? यानी इसमें अपने को इकाइनोडर्मेट एंड मोलस्का के मेंबर्स को फाइंड आउट करना है। तो चार ऑप्शंस के अंदर अपने को आइडेंटिफाई करना है। ऑक्टोपस जिसे कि अपन डेविल फिश भी कहते हैं, डेंटेलियम टस्क सेल्बो बोलते हैं, ये मोलस्का के अंदर है बट इकाइनोडर्मेट में नहीं है। और इकाइनस जिसे सी अर्चिन भी अपन कहते हैं, ये इकाइनोडर्मेट में, बट डोलियोलम, ये डोलियोलम बच्चों ना तो इकाइनोडर्मेट है ना मोलस्का, ये ट्यूनिकेट्स के अंदर आता है। सो ये वाला सेट तो गलत हो गया। चलिए अब अपन देखते हैं इसके अंदर सेकंड एस्टेरियास, बिल्कुल एस्टेरियास स्टारफिश जो एक तरह से इकाइनोडर्मेट का मेंबर है। ब्रिटल स्टार जो कि ऑफियूरिया के नाम से जाना जाता है और ये भी इकाइनोडर्मेट है। और काइटन जिसको किटोप्टेरा के नाम से भी जानते हैं अपन, ये मोलस्का के अंदर आता है, सीपिया मोलस्का में आता है। यानी कि ये तो इसके अंदर इकाइनोडर्मेट में है और ये इसके अंदर मोलस्का के अंदर आते हैं।
है ना। तो सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट। जरा एक बार थर्ड एंड फोर्थ को भी देख लें। एंटीडोन है, ऑफियूरिया है, ठीक है, बट लेसीफेरा आर्थ्रोपोडा का आ गया। तो लेसीफेरा आर्थो, लेसीफर आर्थ्रोपोड का आने के बाद इसकी वजह से ये गलत हो गया। ये तो पर्ल ऑस्टियर है बट ये आर्थ्रोपोड में आता है, सो ये भी गलत हो गया। अब सी अर्चिन इकाइनोडर्मेट है, सी लिली है, सी हेयर है एंड सी हॉर्स। अब सी हॉर्स देखा जाए तो ये सी हॉर्स क्या है, हिप्पोकैम्पस, ऑस्टिक्थिस फिश में आ गया, ठीक है ना, तो इसकी वजह से भी ये गलत हो गया। क्लियर? चलो जी बच्चों, तो ओवरऑल फाइनल कंक्लूजन अपन देखें सेवन जीरो सेवेंटी के अंदर इकाइनोडर्मेट एंड मोलस्का कोई बिलोंग करने वाले केवल सेकंड ऑप्शन के जो एनिमल्स हैं वही करेक्ट है। शुरू के दो इसमें इकाइनोडर्मेट के हैं, बाकी इसके अंदर उसमें मोलस्का के हैं। सो सेवन जीरो सेवेंटी के अंदर second option is correct. Now question number seven one seventy one आइएगा बच्चों, डायग्राम में दिया हुआ है कि refer the figure A B C and A B C and choose the correct option which show animal that regulate buoyancy with the help of air bladder. यानी एयर ब्लैडर के थ्रू वो तैरने का स्विमिंग के अंदर उसमें जो रोल प्ले करता है, तो तीनों डायग्राम में केवल एक में अपने को दिख रहा है बच्चों, वो केवल और केवल किसमें, हिप्पोकैम्पस जो मेरिन है और ऑस्टिक्थिस फिश के अंदर आती है जिसको हिप्पोकैम्पस कहते हैं। Only A option is correct कि ये एम्फीबियंस है और ये इसके अंदर अदर एनिमल है। सो बुयोन्सी ये भी कंटिन्यू स्विमिंग करती रहती है, है ना। अब आ गया इसके अंदर बच्चों ओनली ए जिसमें एयर ब्लैडर प्रेजेंट है, ठीक है ना, sorry buoyancy with the help of air bladder, yes A के अंदर ही आता है। क्लियर? सो 71 के अंदर फोर्थ आंसर करेक्ट जाता है बच्चों। Now question number next seven to seventy two, which of the following does not shed their scales as skin cast? यानी कि कौन सा एक एनिमल है जो टाइमली अपनी बॉडी पे से ओल्ड स्किन को हटा करके नई स्किन बनाने का प्रोसेस नहीं पाया जाता। जिनमें पाया जाता वो अपना आंसर नहीं होगा, जिसके अंदर पाया जाता है वो नहीं, जिसमें नहीं पाया जाता वो हमारा आंसर है। क्रोकोडाइल कभी भी अपनी ओल्ड स्किन को हटा करके नई स्किन यानी कि उसमें माउल्टिंग या कास्टिंग का प्रोसेस देखने को नहीं मिलता, जबकि नाजा पॉइजनस स्नैक है, कांचली बदलता है, करेत भी स्नैक है, है ना, और सांप अपनी कांचली बदलता है, लिजार्ड छिपकली भी जो है वो बदलता है। तो इसमें करेक्ट आंसर जो आ जाता है वो फर्स्ट नंबर का जाता है 72। सो 72 के अंदर first option is the correct. Now next 7373, yes आइएगा, hairs and ear pinna are absent in which animal? कौन से एनिमल के अंदर हेयर भी एब्सेंट है और ईयर पिन्ना भी एब्सेंट है। तो चलो देखिए, मैक्रोपस कंगारू में आता है तो हेयर तो प्रेजेंट है, ईयर पिन्ना भी प्रेजेंट है, है ना। डेल्फिनस बोले डॉल्फिन, यस डेल्फ डॉल्फिन मैमल्स में भी है और हेयर पिन्ना, ईयर पिन्ना एब्सेंट है और हेयर भी एब्सेंट है। Second option is correct. Psittacula जो कि तोता है, पैरेट, तो फेदर तो है, ईयर पिन्ना नहीं है। टेरोपस कंगारू हेयर्स है, फाइनल ईयर पिन्ना भी छोटे उसमें है। सो ओवरऑल जिसमें ये दोनों चीज़ एब्सेंट है वो डॉल्फिन करेक्ट आंसर जाता है। ज़्यादा डिस्कस नहीं करें, टाइम भी वेस्ट नहीं करें। आएगा 73 का करेक्ट आंसर सीधा Delphinus dolphin. Now question 7474 आएगा, which of the following chordate is characterized with fresh water habitat, external fertilization and direct development. यानी कि बच्चों इसमें अपने को कॉर्डेट के अंदर से सभी कॉर्डेट एनिमल है और इनमें से अपने को पर्टिकुलर उसको सेलेक्ट करना है जो फ्रेश वाटर वाला हो, ठीक है, और फर्टिलाइजेशन में इंटरनल नहीं एक्सटर्नल हो, और डायरेक्ट डेवलपमेंट यानी उसमें लार्वा स्टेज भी नहीं हो, ठीक है। चलिए जी देखते हैं। सो पेट्रोमाइजोन, तो पेट्रामाइजोन के अंदर तो बच्चों ये नहीं है। स्ट्रुथियो एविस में आ गया, नहीं है क्योंकि वो एम्फीबियंस है। स्कोलियोडॉन ये उसमें आ गया, कॉन्ड्रिक्थिस में गलत। लेबियो रोहू, तो रोहू इसका करेक्ट आंसर जाता है लेबियो, ठीक है बच्चों। फ्रेश वाटर भी है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, डायरेक्ट डेवलपमेंट है, so correct answer Labeo. Now question number 7575, yes वही मैच द कॉलम है। चलो मैच द कॉलम में आ जाएं बच्चों इसके अंदर और करेक्ट ऑप्शंस को अपने को चूज करना है। आएगा चलो, Exocoetus bony fish, flying fish के नाम से जाना जाता, फर्स्ट का फोर्थ, तो यानी कि बच्चों दो को छोड़ करके एक तीन चार के अंदर दिमाग लगाना है। आइएगा टेरोफिलम, टेरोफिलम एंगल फिश, बी का थर्ड, बी का थर्ड, बी में थर्ड, फोर्थ में आ जाए बच्चों। ट्राइगोन फर्स्ट, मैगू, ये स्टिंगरे, क्लेरियस मैगूर आ गया फोर्थ, ठीक है। चलिए जी बच्चों, now next question number 7676 आइएगा। In which of the following, which one of the following group of animals each is correctly matched with their characteristics morphological feature. ठीक है, एनिमल्स के नाम दिए हुए हैं एक कॉलम में, सेकंड में मॉर्फोलॉजिकल फीचर है जो करेक्ट मैचिंग है। Centipede, prawn, sea urchin, jointed appendage गलत हो गया बच्चों। Second option scorpion, spider, cockroach, ventral central solid notochord, ventral notochord होती है, सॉलिड होती है, होलो नहीं होती है, बिल्कुल second option is correct. Cockroach, Locusta, Taenia, metameric गलत हो गया। चलो जी सेकंड ही आ गए बच्चों इसके अंदर, है ना, क्योंकि फोर्थ भी गलत ही होगा इसमें, पढ़ लो वैसे। Liver fluke and श्री बाइलेटरल हो गया गलत, चलो जी, है ना, सी एनिमोन सी कुकुम्बर तो गलत हो गया। चलिए आएगा now next question 77, select those organism from the following which have both characters in adult, that is triploblastic भी हो और रेडियल सिमेट्री भी हो। और अपन ये क्वेश्चन डिस्कस करते आ रहे इकाइनोडर्मेट्स के अंदर। ट्रिप्लोब्लास्टिक एडल्ट में रेडियल सिमेट्री होती है, लार्वा में बाइलेटरल सिमेट्री होती है, है ना। चलिए जी, एस्टेरियास में है बिल्कुल, ऑफियूरिया बिल्कुल उसमें भी है, एडमेसिया एडम्सिया सिलेंट्रेट हो गया नहीं है, पेनाटुला में नहीं है, टीनोप्लेना में नहीं है। A and B, A and B correct answer. Clear बच्चों। Now question number 7878 आएगा, question number 7878, which of the following pair of animal has non glandular skin. यानी कि अपने को इसमें देखना है कि कौन से एनिमल का ऐसा ग्रुप है जिसकी स्किन में ग्लैंड्स एब्सेंट है। पहला स्नैक, कोई ग्लैंड नहीं है, बट फ्रॉग, फ्रॉग की स्किन के अंदर ग्लैंड है, म्यूकस ग्लैंड, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग हो गया। कैमेलियन जो लिजार्ड्स में आता है, और टर्टल, यस बच्चों कैमेलियन, रेप्टाइल्स में कैमेलियन और टर्टल दोनों की स्किन के अंदर ही ग्लैंड एब्सेंट है, जबकि फोर्थ ऑप्शन में फ्रॉग के अंदर आ गया ग्लैंड, है ना। पीजन में भी उसकी हैंड लिम्स के पास ग्लैंड होती है, बट यूं ओवरऑल स्किन पे तो नहीं है। क्रोकोडाइल ठीक एब्सेंट है, बट पेंथेरा में तो है, है ना, हेयर ग्लैंड्स होती है, बट यह कैमेलियन और टर्टल सेकंड ऑप्शन करेक्ट है जिसमें ग्लैंडुलर स्किन नहीं होती, नॉन ग्लैंडुलर स्किन रेप्टिलियंस में, यही करेक्ट है। सो 78 का correct answer second. And now next question 7979, In the phylum Cnidaria the polyp and medusa are, polyp and medusa umbrella shape, free swimming and sessile cylindrical shape respectively. No, sessile ठीक है, फ्री स्विमिंग ठीक है, अम्ब्रेला शेप ठीक है, सिलेंड्रिकल शेप गलत हो गया है ना। एंड थर्ड ऑप्शन सेसाइल सही है, सिलेंड्रिकल शेप सही है, अम्ब्रेला शेप भी है, यानी कि पॉलिप जो है वो सिलेंड्रिकल होता है और मेडूसा अम्ब्रेला शेप में होता है, बिल्कुल सही है, रेस्पेक्टिव ऑर्डर में देना है ना। And free swimming respectively, third option is correct बच्चों, है ना। इस ऑर्डर के अंदर अपने को देखना है answer. It is cylindrical and it is umbrella shape sessile से। So third option is correct answer. चलिए जी बच्चों, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 8080 आइएगा। 8080 इसमें है select the correct matching. Correct matching को आइडेंटिफाई करना है। कोइनोसाइट पोरीफेर्स में है, ये गलत हो गई। नीडोब्लास्ट सिलेंट्रेट बिल्कुल करेक्ट मैचिंग है। फ्लेम सेल पोरीफेरा ये भी गलत हो गया। कॉम्प्लेट ये उसमें टीनोफोरा में आता है, निडेरिया गलत हो गया। So second option is correct. Now next question 8181, which of the following set of animal belong to a single taxonomic group phylum, है ना। टैक्सोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से एक सिंगल फाइलम को बिलोंग करने वाले, उनका फाइलम सेम हो। बैट बिल्कुल मैमेलियन में आ गया, बट पीजन अलग, बटरफ्लाई ये इनवर्टिब्रेट में आ गया। Monkey, chimpanzee and human, yes. First option भी देख ले, cuttle fish, jelly fish, silver fish, dog fish, star fish. तो बच्चों इसके अंदर मिक्स हो गया, एक ही नहीं है, है ना। स्टार फिश इकाइनोडर्मेट में आ रही है, जेली फिश अलग, डॉग फिश ये कॉन्ड्रिक्थिस में आ रही है, तो पहला ऑप्शन भी गलत है। सेकंड बेट, पीजन, बटरफ्लाई गलत हो गया। मंकी, चिंपैंजी और ह्यूमन यही पार्ट सही जा रहा है। सिल्क वॉर्म, टेप वॉर्म ठीक है, बट अर्थवॉर्म इसका फाइलम अलग है। सो बच्चों third option is correct answer, monkey, chimpanzee and human. Taxa group के अंदर सिंगल पार्ट में बिलोंग करने वाले ये तीन एनिमल का सही मैचिंग यही है। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 8282 आएगा बच्चों।
Consider the following animals. देखिए फिर यहां पर दिया हुआ cuttle fish, jelly fish, angel fish, dog fish, star fish, devil fish, hag fish, saw fish, flying fish and ichthyophis, ichthyophis. The ratio between true and false fish, है ना, ट्रू एंड फॉल्स फिश के रेस्पेक्ट में देखना अपने को आंसर। तो देखिए बच्चों, ट्रू फिश में अपन देखें तो angel fish, dog fish Scoliodon, star fish नहीं है, इकाइनोडर्मेट में आता है, डेविल फिश ऑक्टोपस उसमें आता है, ऑक्टोपस यानी कि मोलस्का में, हैग फिश मिक्सिन जो कि साइक्लोस्टोमेट्स में आता है, सॉ फिश यस आरा मछली जिसे कहते हैं, फ्लाइंग फिश एक्जोसीटस उसमें भी आता है, है ना, एंड बस यही हुआ। इक्थियोफिश तो एम्फीबियन है, तो वन टू थ्री फोर ये तो ट्रू हो गई। क्लियर। चलिए जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 8383 आएगा। Birds and mammals share one of the following character as common feature, यानी कि पक्षी और स्तनधारियों में कोई एक कॉमन फीचर है। न्यूमेटिक बोन ये बर्ड्स में है बट मैमल्स में नहीं है। <clears throat> विविपैरिटी मैमल्स में है बट बर्ड्स में या एवीज में नहीं है। Warm blooded body yes homeothermal ये दोनों के अंदर है। एंड मैमरी ग्लैंड ये मैमल्स में है बट बर्ड्स में नहीं है। So third option is correct. Now next question 8484, the phylum which member have exclusively marine habitat, radial symmetry in adult and coelomate. फिर बच्चों वही क्वेश्चन है, इकाइनोडर्मेट सीधा जा रहा है ये, है ना, यानी कि मेरीन हैबिटेट है एक्सक्लूसिवली और radial symmetry in adult, in adult radial symmetry आती है, कुछ ऐसा लग जाता है कि शायद ये कहीं इकाइनोडर्मेट को बिलोंग कर रहा होगा, है ना। चलिए जी, coelenterate no, Ctenophora no, Echinodermata है, ब्रिटल स्टार नहीं, सो इकाइनोडर्मेट में आ गया ये बच्चों। थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट 84 का। चलिए जी नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन जो अपना है that is the 8585।
Consider the following organ, air sac, lungs, buccopharynx, gills, book gills, book lungs, tracheal system. How many these are respiratory organs in the phylum Arthropoda? Arthropoda के अंदर, ठीक है बच्चों, आर्थ्रोपोडा में यहां से चले क्लोएका नहीं है, ट्रेकियल आता है, बुक लंग्स, बुक गिल्स आता है, गिल्स आता है एंड बुक लंग्स आता है। आ गया एक दो तीन चार, सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है, चलिए जी क्वेश्चन नंबर 8686 आएगा बच्चों। मस्कुलर फुट, ये मस्कुलर फुट आते ही कुछ ऐसा लगता है ना कि जैसे मोलस्का से रिलेटेड आ गया। Visceral hump, characteristic phylum, which of following option is not related that phylum? Second largest phylum of animal kingdom, yes. First largest phylum arthropod and second largest phylum mollusca. तो ये तो सही है। Feather like gills, yes, feather like gills है, रेस्पिरेटरी एंड एक्सक्रीटरी फंक्शंस का रोल प्ले करती है, बिल्कुल ठीक है। डायोसियस, विविपेरस, ये विविपेरस होकर के गलत हो गया। ठीक है बच्चों, नॉट रिलेटेड पूछा है ना बच्चों क्वेश्चन में, देखो नॉट रिलेटेड, तो विविपेरस होकर के गलत हो गया। सो, यहीं पर आ जाओ बच्चों। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 8787 और 87 के अंदर आता है इन फाइलम हेमिकॉर्डेट, चेंज कर लो यहां पर 8787 इन फाइलम हेमिकॉर्डेट के अंदर पूछा बच्चों, बॉडी इज कंपोज्ड ऑफ, यानी हेड, प्रोबोसिस, यानी कि प्रोबोसिस, कॉलर, ट्रंक। पहले ऑप्शन में हेड, थोरेक्स, हेड, थोरेक्स दोनों नहीं है, एब्डोमन गलत हो गया, प्रोसोमा, ऑपिस्थोमा गलत हो गया, प्रोबोसिस यश शुंड आगे वाला भाग, देयर आफ्टर कॉलर, फिर उसके बाद ट्रंक, हेमिकॉर्डेटा का यही पार्ट है। थर्ड, सो 87 का third answer is correct. Now 88, question number 88 है ना, which of the following is correctly correct for the sub phylum vertebra. Vertebra के रेस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है? Vertebral column is replaced by cartilaginous bone in notochord, no, wrong हो गया, करेक्ट देखना अपने को। डॉर्सल मस्कुलर हार्ट, तो मस्कुलर हार्ट तो बच्चों वेंट्रल होता है, सो ये भी गलत हो गया।
नेफ्रिडिया एक्सक्रीशन ये भी गलत हो गया। अब बच गया एक ही ऑप्शन, ठीक है, पेयर्ड अपेंडेजेस में फिन और लिम्स। तो बच्चों वर्टिब्रेट के अंदर पेयर्ड फिन भी होती हैं और पेयर्ड लिम्स भी होती हैं। So fourth option is correct 88 में। चलिए जी, question number 8989, presence of gill slits with operculum and air bladder is absent. Species में दो ही क्लास है, है ना, air bladder present, air bladder absent, operculum, उसकी वजह से ऑस्टिक्थिस और कॉन्ड्रिक्थिस। सीधा इसके अंदर पूछा गया बच्चों कॉन्ड्रिक्थिस फिश के रेस्पेक्ट में, और कॉन्ड्रिक्थिस फिश के रेस्पेक्ट में कौन सा आ गया? कैरेकाडोन। मैगूर ये भी ऑस्टिक्थिस है, एंगल फिश ऑस्टिक्थिस है, हिप्पोकैम्पस सी हॉर्स जिसे हम कहते हैं वो भी ऑस्टिक्थिस है। सो कॉन्ड्रिक्थिस के रेस्पेक्ट में Characodon correct answer 89, first option is correct. Now last question is 9090, amphibians of class Amphibia have two pair of limb, skin moist, scales, three chamber heart. Which of the following does not follow completely above character? तो बच्चों किसी एक सभी इसके अंदर एम्फीबियंस के एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन कोई एक एनिमल ऐसा है जो ऊपर दिए हुए फीचर्स को बिलोंग नहीं करता। कौन कौन से features? Skin moist, two pair of limb. तो बच्चों इक्थियोफिस में ये लिम्बलेस है, बाकी सब है। राना टिग्रीना, सेलामेंडर, हाइला जो ट्री फ्रॉग के नाम से जाना जाता है। Third option is correct. So बच्चों आज हमारा ये बायोकेम डीटीएस का सेकंड पेपर है और सेकंड पेपर का जो जूलॉजी के पोर्शन के जो 90 क्वेश्चंस है वो 90 क्वेश्चंस हमने आपके सामने पूरा डिस्कस किया है। हम आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा जो एक ब्रीफ के अंदर जितना हम Best देने की कोशिश कर रहे हैं उससे आप सेटिस्फाई हुए हैं। और इसी के साथ do your best, do your best and all the best. Last में जाते जाते एक स्टेटमेंट बच्चों, each and every doctors and engineers are not a successful person and each and every successful persons are not a doctor और इंजीनियर। ये जरूरी नहीं है कि यदि हम इंजीनियर और डॉक्टर नहीं बने तो हम जीवन में सफल इंसान नहीं बनते, और ये जरूरी नहीं है कि जितने भी दुनिया में सफल इंसान हैं वो केवल डॉक्टर और इंजीनियर ही है। So do your best and all the best. आप जीवन में एक सफल इंसान जरूर बने। Good luck.